जय हिंद दोस्तों। बताओ ऑडियो वीडियो क्लियर है? बता दो ऑडियो वीडियो क्लियर है ना? Good evening good evening good evening. Sir geometry में सॉल्व्ड एग्जांपल्स के भी आंसर प्रोवाइड करवा दीजिए। कुशल चौरसिया, जब मैं आपको क्लास नोट्स देता हूँ ना, ठीक है, तो उसमें ज्योमेट्री के सॉल्व्ड एग्जांपल्स आप लोगों को मिल जाएँगे, ठीक है। बहुत अच्छे, क्लियर है। हाँ, तो आज के क्लास के पहले कुछ बात आप लोगों को बता दें। सबसे पहले आज की क्लास उन स्टूडेंट्स के लिए है जो मेंस की प्रिपरेशन करना चाहते हैं या जो सीजीएल का मेंस देंगे, उन बच्चों के लिए बिल्कुल भी नहीं है जो एमटीएस, जीडी या फिर छोटे-मोटे एग्जाम्स के लिए तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि लेवल मैं आज की क्लास में बहुत ऊपर लेके जाने वाला हूँ, ठीक है, बहुत ऊपर लेके जाने वाला हूँ, इस बात का ध्यान रखें। तो अगर आज की क्लास बहुत ऊपर लेवल की होगी और अगर आप छोटे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आपके पल्ले ये पड़ने वाला है नहीं, ठीक है, समझ में आ रहे हैं बात। तो इसलिए पहले आपको सूचित कर दिया गया है। <laughs> जैसे जैसे आप कुछ खाते हैं, जैसे मान लीजिए, ठीक है, तो उसके पहले ही लिखा जाता है चेतावनी, तो वो कुछ चेतावनी करके है। तो सबसे पहले आज हम शुरुआत करेंगे क्वेश्चन नंबर 34 से। क्यों 34 से शुरुआत करेंगे, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 34 में इसीलिए शुरुआत करेंगे क्योंकि क्वेश्चन नंबर 34 हमने छोड़ दिया था। क्वेश्चन नंबर 34 आप लोगों के लिए छोड़ा था, 35 छोड़ा था, ठीक है, देखते चलो 34 हो गया, 36 हो गया, 37 हो गया, 35 आसान क्वेश्चन इसीलिए नहीं लिया, यहाँ पर 35 है। अच्छा, 35 को उठाया जाए यहाँ से और यहाँ डाला जाए, 34, 35, 36, 37, इस तरीके से 38, 39। तो चलिए करते हैं सवाल को, ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सीएचएसएल के लिए और सीजीएल के लिए बहुत लाभदायक है क्योंकि आज के सीरीज में मैं आप लोगों को सभी 2020 के सीएचएसएल और सीजीएल के सवाल करवाने वाला हूं जो 2020 में पूछे गए थे और बहुत ही धांसू धांसू तगड़े तगड़े सवाल पूछे गए थे, ठीक है। चलो आ जाओ, तो कवर अप करते हैं क्वेश्चन नंबर 34 से। देखो क्या बोला गया है? सवाल में बोला गया है कि एक बोट को जो है 12 किलोमीटर की दूरी तय करनी है, कहाँ से? पी से क्यू तक, ठीक है। 8 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाता है पॉइंट पी से 20 मिनट में, और बाकी 4 किलोमीटर जो है वो पॉइंट पी से क्यू अप स्ट्रीम जाता है। बोला गया ना, it cover 8 kilometre down stream from point P in 20 minute and remaining 4 kilometre in upstream धारा के विपरीत दिशा में टू क्यू। अगर डाउन स्ट्रीम की जो स्पीड है वो दोगुनी है अप स्ट्रीम के स्पीड से, तो average speed of the boat throughout the journey क्या होगा, हमसे ये सवाल में पूछा गया है, ठीक है। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, देखेंगे एवरेज स्पीड हमसे पूछा गया है, बताइए। सवाल आपको दिख रहा है, स्पष्ट रूप से है, स्पष्ट है, क्लियर है, बताओ। रवि कुमार कहते हैं हम सीजल वाले हैं, तो चलो मेरे भाई पहले बात बात करते हैं यहाँ पर। देखो एक लाइट बंद कर दे रहा हूँ, थोड़ा सा आंख पे ज्यादा लग रहा है, ठीक है। पहले बात करते हैं यहाँ पर 12 किलोमीटर गया है पी से क्यू तक, ठीक, और 8 किलोमीटर उसमें डाउन स्ट्रीम है और 4 किलोमीटर जो है वो अप स्ट्रीम है। तो टोटल टाइम उसको कितना लगा है, 20 मिनट लगा है। यानी अगर हम टोटल टाइम की बात करें तो टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। 8 किलोमीटर वो डाउन स्ट्रीम गया है तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड हो गई, और 4 किलोमीटर वो अप स्ट्रीम गया है तो अप स्ट्रीम की स्पीड हो गई। इस हिसाब से उसको कितना लगता है, 20 मिनट। मिनट को क्या करना है, घंटे में बदलना है। साथ में सवाल में यह भी बोला गया है कि डाउन स्ट्रीम की जो स्पीड है वो दोगुनी होगी किसके, अप स्ट्रीम के स्पीड के। यानी अगर हम अप स्ट्रीम स्पीड को कितना मान लेते हैं, के मान लेते हैं, तो डाउन स्ट्रीम की वैल्यू कितनी हो जाएगी बताओ जल्दी से। डाउन स्ट्रीम की वैल्यू टू के हो जाएगी, ठीक है। कितनी हो जाएगी, टू के हो जाएगी। दो से हमारा ये चार बार में कटेगा तो चार बटे के, चार बटे के टोटल हो जाएगा हमारा आठ बटे के। आठ बटे के बराबर कितना हो जाएगा, बीस से साठ को काटो एक बटे तीन, एक बटे तीन हो जाएगा। तो यहां से के का मान जो है वो कितना आ जाएगा, के का मान हमारा चौबीस आ जाएगा। के का मान कितना आ जाएगा, चौबीस आ जाएगा। के को हमने क्या माना है, तो के को जो है हमने अपस्ट्रीम की वैल्यू मानी है, यानी धारा के विपरीत दिशा की वैल्यू मानी है। यानी के की वैल्यू हमारी अपस्ट्रीम की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अपस्ट्रीम की वैल्यू हमारी 24 किलोमीटर प्रति घंटा। तो डाउन की वैल्यू क्या है, इसकी दोगुनी है, यानी 48 किलोमीटर प्रति घंटा। सवाल में बोला गया है average speed of the boat throughout the journey, जाकर आने में जो उसका औसत चाल था वो कितना था, मुझे ये बात बता दो। कोई दिक्कत की बात नहीं है, एवरेज स्पीड बता देंगे। देखो यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है, एवरेज स्पीड की। तो एवरेज स्पीड में क्या हुआ है कहानी, आप ऐसे समझेंगे। आपने एक दूरी को तय किया, समझेंगे, आपने एक दूरी को क्या किया है, तय किया है। अब ये दूरी को तय करने में आपने क्या हुआ है कि आप आठ किलोमीटर जो है वो कितने की रफ्तार से गए हैं, तो आप बोलेंगे सर आठ किलोमीटर जो है हम गए हैं डाउन स्ट्रीम, ठीक है, यानी हम जो है कितने की रफ्तार से गए हैं, अड़तालीस किलोमीटर के रफ्तार। <coughs> 48 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। बचे हुए चार किलोमीटर के कितने दूरी में गए हैं? तो बचे हुए चार किलोमीटर को जो है हम यहाँ पर गए हैं 24 किलोमीटर की रफ्तार से, ठीक है। सवाल में बोला गया है एवरेज स्पीड क्या होगा, एवरेज स्पीड क्या होगा हमसे पूछा गया है। एवरेज स्पीड बराबर क्या होता है बताओ, टोटल डिस्टेंस कितना तय किया 12, और टोटल टाइम कितना लगा, टोटल टाइम कितना लगा बता दो 20, 20 तीन के 36 यानी आएगा हमारा 36। Average speed of boat, of boat, अच्छा बोट का एवरेज स्पीड पूछा है through out the whole journey, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मुझे एक बात बताओ यहाँ पे, अगर u की वैल्यू 24 है और d की वैल्यू अड़तालीस है तो बोट की वैल्यू कितनी होगी, 40 और 20 60, ठीक है, बहत्तर, बहत्तर का आधा कितना हो जाएगा, 36 हो जाएगा, और y की वैल्यू कितनी होगी, तो बोलोगे सर y की वैल्यू 12 होगी। मेरी बात को समझिएगा, अप स्ट्रीम की वैल्यू 24 होती है, डाउन की वैल्यू 48 होती है, तो बोट की वैल्यू कैसे आती है, दोनों को जोड़ के आधा, नाव की वैल्यू कैसे आती है, दोनों को घटा के आधा। सवाल में आपको बोला गया है कि भैया धा जो नाव है ना, नाव की एवरेज स्पीड क्या थी, नाव की एवरेज स्पीड क्या थी, सवाल में हमसे ये बोला गया है। तो कभी भी आप एवरेज स्पीड निकालते हैं तो एवरेज स्पीड में क्या लिखते हैं, टोटल डिस्टेंस, ठीक है, टोटल डिस्टेंस क्या था, और बट्टे में क्या लिखते हैं, टोटल टाइम कितना था बता दो। डॉली महतो का आंसर आ चुका है 15 किलोमीटर प्रति घंटा उन्होंने रफ्तार दे दिया है। तो नाव का हमसे पूछा गया है, अब नाव का तो ऐसा तो होगा नहीं टू एक्स वाई ऐसे करके हम लिख देंगे। तो देखते चलो, जैसे मानो ये डिस्टेंस है, ठीक है, और ये डिस्टेंस में क्या हुआ है समझेंगे मेरी बात को। शुरू के 8 किलोमीटर नाव भागा है और कितने से भागा है तो बोलेंगे सर 36 के रफ्तार से, ठीक है, और बाकी के 4 किलोमीटर जो है वो नाव भागा है कितने के रफ्तार से, तो मान लो वहां पर भी 36 का ही रफ्तार था नाव का, ठीक है। टोटल बोला गया है सवाल में कि average speed of the total distance upon total time, तो हमारा जो यहाँ पर आएगा कितना आएगा, स्पीड बराबर टोटल डिस्टेंस कितना है 12 और टोटल टाइम कितना आएगा तो आठ बटे छत्तीस जमा चार बटे छत्तीस यानी बारह बटे छत्तीस। इस सवाल का उत्तर बार बार छत्तीस ही क्यों आ रहा है, बार बार सॉल्व करो, बार बार सॉल्व करो, 49 ही आता है। एक बोट को ट्रेवल किया गया है 12 kilometre starting from point P to Q. Hindi देखना, यदि धारा के अनुकूल गति के धारा प्रतिकूल से दोगुनी है तो समग्र यात्रा में नाव की औसत गति क्या है। नाव की तो औसत गति हमने 36 निकाली है और नाव की औसत गति हमसे पूछ रहा है। A boat has to travel a distance of 12 kilometer starting from P to Q. It covered 8 kilometer downstream from P in 20 minute. यह 20 मिनट में बिंदु P से 8 किलोमीटर धारा के अनुकूल तय करती है और बिंदु Q तक पहुंचने के लिए शेष 4 किलोमीटर धारा के प्रतिकूल तय करती है। कुछ तो सवाल में गड़बड़ है।
12 kilometre starting, it cover 8 kilometre down stream from point P in 20 minute. ठीक है, 8 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाता है, यानी 8 किलोमीटर डाउन, डाउन की वैल्यू है टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड, और टाइम कितना दे रखा है तो टाइम दे रखा है बीस बटे साठ। अगर हम यहाँ पर ये कहें कि डाउन की जो वैल्यू है अप की क्या है, दोगुनी है, यानी इसकी स्पीड अगर मान लो के मानते हो तो इसकी स्पीड कितनी हो जाएगी, टू के हो जाएगी। समझना मेरी बात को, डाउन की वैल्यू बोली गई है दोगुनी है, यानी टू के हम मान लेते हैं। बीस का हम मानते हैं यहाँ तीन गुना है, दो का मानते हैं चार गुना है, के का मान आ जाएगा हमारा बारह। अगर हमारा के का मान आ जाएगा इसका मतलब जो है, ठीक है, इसका मतलब हमारा अप का मान कितना होगा तो बोलेंगे सर बारह, और डाउन का मान कितना होगा तो बारह का दो गुना चौबीस। इस हिसाब से हमारा नाव का जो स्पीड आएगा छत्तीस का आधा अट्ठारह हो जाएगा, और धारा की स्पीड आएगी बारह का आधा कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। हमसे पूछा गया है average speed of boat throughout the whole journey, तो ऑप्शन नंबर जो सी होगा वो करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो सी है वो करेक्ट आंसर है। सेकेंडों सेकेंडों में हम बना पाएँगे सवाल को। दोबारा से समझ लीजिए, सवाल में बोला गया है कि आपको क्या होता है, आप ऐसे समझ लो कि आप आठ किलोमीटर जो है वो कहाँ जाते हो, आठ किलोमीटर आप धारा के दिशा में जाते हो, ठीक है, और चार किलोमीटर उसके विपरीत दिशा में आते हो। धारा की विपरीत दिशा की जो गति है उसकी डबल हो जाएगी धारा की दिशा की गति, यानी अप स्ट्रीम का डबल हो जाएगा डाउन स्ट्रीम। टाइम कितना लगा है, बीस मिनट लगा है, कहाँ से जाने में, पॉइंट पी से क्यू तक जाने में। तो टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड, आठ किलोमीटर की दूरी तय की, अगर अप की स्पीड को के मानेंगे तो डाउन की स्पीड टू के, तो आठ बटे टू के बराबर बीस बटे साठ यहाँ पर। तो इस तरीके से के का मान हमारा बारह आ जाएगा, यानी अप का मान बारह, डाउन का मान इसका डबल यानी चौबीस हो जाएगा। तो बोट का रफ्तार पूछेगा तो दोनों को जोड़कर आधा, नाव का पूछेगा दोनों को घटाकर आधा। सवाल में हमसे बोला गया है कि मान कितना है अट्ठारह, तो हम अट्ठारह रख पाएँगे। कोई दिक्कत की बात यहाँ पे बता दो जल्दी से, कोई परेशानी की बात, ठीक है, कोई परेशानी की बात बता दो जल्दी से। हाँ, average speed of the boat throughout the journey. अरे भाई बात बात वही है भाई मेरे, एवरेज स्पीड बोट मतलब यहाँ पर आप ये कंफ्यूज मत हो जाओ कि बोट का एवरेज स्पीड पूछा है तो हम बोट का एवरेज स्पीड निकालेंगे। सवाल में बोला गया है कि पूरे यात्रा में बोट का, हाँ ठीक है, पूरे यात्रा में बोट का जो है एवरेज स्पीड क्या रहा, तो बोट का एवरेज औसतन चाल जो रहा वो अठारह रहा। पूरे यात्रा में धारा का औसतन चाल क्या रहा तो छह रहा। ऐसा थोड़ी है कि बोट अलग से यात्रा कर रहा है, बोट यात्रा कर रहा है तो धारा के साथ ही कर रहा है, तो जब औसत चाल होगा जो बोट का वही यहाँ पर जो है उसका होगा। ठीक है, चलो आ जाओ, क्वेश्चन नंबर देखो यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में देखो, thirty five thirty five number question में देखो क्या बोला गया। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। बोला गया है एक बोटमैन 39 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाता है 25 किलोमीटर अप स्ट्रीम जाता है और कितना समय लेता है? आठ घंटे। फिर वो आ, फिर उसको 10 घंटे लगते हैं बावन किलोमीटर कहाँ जाने में, डाउन जाने में 30 किलोमीटर अप स्ट्रीम जाने में, स्पीड ऑफ़ बोट। अब ऐसे सवाल जो हैं यहाँ पे, ठीक है, ये सब सवाल मैंने आपको करवा दिया अगर आपको याद होगा तो, ठीक है। मैंने कहा भी था ऐसे सवालों में कि आपको अप स्ट्रीम के जगह पर यू मानना है, डाउन स्ट्रीम के जगह पर डी मानना है। अगर आप बात करेंगे यहाँ पर तो उनतालीस किलोमीटर डाउन स्ट्रीम गया है तो डाउन स्ट्रीम के लिए क्या मानो, वी मानो यहाँ पे, और 25 किलोमीटर अप स्ट्रीम गया है तो बोलोगे 25 यू बराबर कितना हो जाएगा आठ। अब बोलोगे सर we और यू क्या है, तो पीछे क्वेश्चन में ही पीछे जब कंसेप्ट पढ़ाया था तो मैंने आपको कहा था कि v को जो है आप ऐसे मान लो कि v की value one upon x plus y है और u की वैल्यू क्या मान लो one upon x minus y है। कुछ याद आ रहा है? ठीक है, तो टोटल टाइम आठ घंटे, टोटल टाइम आठ घंटे। अब आठ घंटे कैसे आए, तो टाइम बराबर distance upon speed, बत्तीस किलोमीटर अप स्ट्रीम गया तो इतना लिखेंगे। फिर उसके सॉरी उनतालीस किलोमीटर था ना, देखो उनतालीस किलोमीटर अप स्ट्रीम गया तो क्या लिखेंगे, उनतालीस बटे एक्स प्लस वाई। और फिर उसके बाद जो है यहाँ पे 25 किलोमीटर अप स्ट्रीम गया है तो 25 बटे एक्स माइनस वाई, और इस तरीके से जो समय लगा वो लगा आठ। तो वही one upon x plus y, one upon x minus y, ये जो है वो ज्यादा समय ना लगा दे, ज्यादा जो है हमें दिक्कत ना परेशानी क्रिएट करे, इसीलिए वन अपॉन एक्स वाई को भी मान लेते हैं, one upon x minus y को यू मान लेते हैं। ठीक है, दोबारा से बता दिया मैंने आपको। तो, तो थर्टी नाइन we और प्लस कितना हो जाएगा पच्चीस यू हो जाएगा, बराबर है कितने हमारे आठ घंटे के। फिर बोला गया है बावन किलोमीटर डाउन स्ट्रीम, तो बावन किलोमीटर क्या हो जाएगा, डाउन स्ट्रीम हो जाएगा, और अप स्ट्रीम कितना है तो तीस किलोमीटर अप स्ट्रीम है। इस हिसाब से कितने लगते हैं, दस घंटे। हमसे नाव की रफ्तार पूछी गई है। अब आपको पता है या तो v को खत्म कर दो, नहीं तो u को खत्म कर दो। देखो अब यहाँ पर अगर खत्म करोगे तो डेढ़ सौ बनाना पड़ेगा, ठीक है। 25 और 30 का एलसीएम लो, देखो यहाँ पे या तो 25 30 का एलसीएम ले लो, नहीं तो उनतालीस और बावन का ले लो, ठीक है। तो मैंने कहा एक काम करो 25 और 30 वाले का एलसीएम ले लो, तो 25 और 30 का एलसीएम डेढ़ सौ, यानी ऊपर वाले को छह से गुना, नीचे वाले को पांच से गुना, ठीक है। कोई समस्या की बात यहाँ 40 में एक की कमी, तो 40 का छह गुना कितना होता है, 40 का छह गुना 240 होता है, और 240 में 6 की कमी करोगे तो कितना आएगा, 240 में 6 की कमी करोगे तो 234 आएगा। ऐसे समझ लो आप, या नौ छह चौवन और क्षेत्र के 18 और छह चौबीस, पचा पच्चीस और पांच दूनी दस, ये आ जाएगा हमारा 260। नीचे वाला 260 भी है, ऊपर वाला 234 है। 260 में से 234 घटाएंगे कितना आएगा तो बता देंगे सर 26 भी आने वाला है, ठीक है। उसी तरीके से 150 में से 150 गया तो तो खत्म हो जाएगा, 50 में से आपका 48 गया तो कितना आएगा मान, दो आएगा, ठीक है।
तो कितना आएगा मान? दो आएगा। तो अगर हम पर्टिकुलरली यहाँ पर वन अपॉन we की बात करें, वन अपॉन we की बात करें तो वन अपॉन we का मान तेरह। अब बोलोगे सर वन अपॉन we आपने क्यों निकाला है? तो one upon v my dear इसलिए निकाला है क्योंकि वन अपॉन we जो होता है, आप पीछे देखेंगे तो भले v इतने के बराबर हो, लेकिन जब हमें डाउन स्ट्रीम यानी x plus Y को आप उधर लेकर जाएँगे तो वन अपॉन we के बराबर x minus Y को लेकर जाएँगे तो वन अपॉन you के बराबर। तो हमें यहाँ पर वन अपॉन we का मान तेरह मिल गया, या यू कह सकते हैं v का मान एक बटे तेरह हो गया। अब v के जगह पर एक बटे तेरह या तो पहले में रख दो, नहीं तो दूसरे में। मान लो पहले में रखते हो, v के जगह पे दो बटे छब्बीस यानी एक बटे तेरह, एक बटे तेरह रखोगे तो तीन बार में काटेगा, ठीक है। आठ में से तीन जाएगा, पांच बार में काटेगा, पांच पच्चीस को पांच बार में काटेगा तो वन अपॉन you का मान कितना आ जाएगा, पांच आ जाएगा। ठीक है, आप रखकर वैल्यू देख लीजिए, किसी में कोई दिक्कत की बात नहीं है। देखिए यहाँ पर तेरह से भाग करेंगे तीन, आठ में से तीन गए, यहाँ पांच, पांच पच्चीस को पांच बार में काटेगा, वन अपॉन you का मान पांच आ जाएगा। ये डाउन का मान है, ये अप का मान है, नाव का मान पूछा गया है, दोनों को जोड़ के आधा, तेरह पांच अट्ठारह का आधा कितना हो जाएगा, नौ, और ये हमारा किसका मान हो जाएगा, नाव का मान हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो ए है वो करेक्ट आंसर है। ठीक, चलिए अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर छत्तीस, बहुत ही बेहतरीन सवाल आप सभी के लिए, बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सवाल। सवाल को देखिए, सवाल में क्या कहा गया है? कहा गया है कि एक नाव बिंदु ए से बिंदु बी तक के धारा के अनुकूल जाती है, जो ए से 20 किलोमीटर दूर है, फिर ए पर वापस लौट जाती है। ठीक है, पहले 20 किलोमीटर गई और फिर वापस लौट कर आ गई। यदि नाव की वास्तविक गति स्थिर पानी में 3 किलोमीटर प्रति घंटा है तो बी से ए की यात्रा की तुलना में ए से बी की यात्रा में 16 घंटे कम लगते हैं। ए से बी तक यात्रा करने के लिए, ठीक है, यात्रा करने में, यात्रा के लिए नाव की गति ठीक 80 मिनट होनी चाहिए, तो उसमें स्पीड उसकी क्या होगी? बड़ा बढ़िया सवाल है। पहले आपका एग्जामिनर जो है वो क्या बोलता है, बोलता है कि देखो एक नाव है, पॉइंट ए से लेकर कहाँ तक जाती है, 20 तक जाती है, सॉरी बी तक जाती है, उसकी दूरी कितनी है, 20 किलोमीटर। फिर पॉइंट बी से पॉइंट ए तक आ जाती है और जाने में जो नाव की रफ्तार है वो 3 किलोमीटर है, धारा की रफ्तार नहीं दी गई है, और बोला है जाके आने में 16 घंटा की बचत। ऐसे समझ लो जाने में और आने में जो समय का अंतर है वो कितना है, 16 घंटा। तो आप लोगों को मैंने दो कंसेप्ट पढ़ाए थे, एक कंसेप्ट पढ़ाया था कंसेप्ट ऑफ टोटल टाइम और एक पढ़ाया था डिफरेंस ऑफ टाइम। ठीक है, अगर आपको याद होगा तो कि एक कंसेप्ट ऑफ टोटल टाइम की आप किसी स्थान पर जाते हैं और वापस आते हैं तो जब आपका टोटल टाइम क्या लगता है, जब आपका टोटल टाइम my dear, जब आपका टोटल टाइम जो है वो टी लगता है, तो फॉर्मूला जो होता है वो क्या होता है, टाइम बराबर two D x divided by x square minus y square. और उसी तरीके से जब डिफरेंस ऑफ टाइम दिया जाता है, मतलब जाकर आने में, तो डिफरेंस इन टाइम में हम क्या लगाते हैं वो समझ लो। तो डिफरेंस ऑफ टाइम में टाइम बराबर हो जाता है two D y divided by x square minus y square. इस बात को हमेशा ध्यान रखेंगे। तो सवाल में बोला है कि आपको 16 घंटा लेस देन द टाइम, मतलब समझ लो 16 घंटा क्या है, डिफरेंस है।
ठीक है? तो टाइम के जगह पर क्या लिखेंगे? 16 लिखेंगे। टू इंटू डिस्टेंस के जगह पर कितना लिखेंगे? तो 20 किलोमीटर। और डिफरेंस ऑफ़ टाइम में y की वैल्यू आती है। साथ में नाव की रफ्तार दी गई है कितनी? तीन। तो x square minus y square, x के जगह पे तीन तीन का स्क्वायर नौ, और यहाँ क्या लिख देंगे? माइनस वाई स्क्वायर। कोई समस्या की बात यहाँ पे? कोई परेशानी की बात? टाइम बराबर two d y divided by x square minus y square, यही बोला गया है। Y की वैल्यू निकाल लेते हैं। चार से काटेंगे तो पाँच बार में, चार से काटेंगे तो चार बार में, दो से काट दीजिए दो बार में। तो यहाँ पर गुना करेंगे तो आ जाएगा आपका, ठीक है, नौ इंटू दो अट्ठारह माइनस टू वाई स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पर सॉल्व करो, अट्ठारह माइनस टू वाई स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा, पाँच वाई के। इसको आप अरेंज करके ऐसे भी लिख सकते हैं कि two y square plus five y, ठीक है, माइनस अट्ठारह बराबर कितना हो जाएगा तो ज़ीरो। अट्ठारह का दो गुना कितना है तो छत्तीस है। इसको तोड़ोगे तो नौ और चार में टूटेगा आपका, तो आप क्या बोलोगे, बोलोगे sir two y square plus nine y minus four y minus अट्ठारह बराबर ज़ीरो। इसको हल करने का शॉर्ट टेक्निक भी होता है, लेकिन फिर आप उसमें कंफ्यूज हो जाओगे, इसीलिए मैं उसको नहीं बता रहा, ठीक है। अब यहाँ पर देखोगे तो y common लोगे तो क्या हो जाएगा, two y plus nine common हो जाएगा बताओ। और यहाँ पर सेम तरीके से माइनस टू कॉमन लोगे, माइनस टू अगर कॉमन लेते हो तो हो जाता है y plus nine, minus two common लेते हो तो क्या हो जाता है टू वाई प्लस नाइन बराबर ज़ीरो। फर्दर आप इसको एक स्टेप और भगाओ तो हो जाएगा two y plus nine into y minus two बराबर क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। यहाँ पर y की वैल्यू नेगेटिव आएगी जो कि पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो y की वैल्यू कितनी आ गई, टू आ गई। यहाँ पर धारा की रफ्तार कितनी आ गई, तो बोलोगे सर धारा की रफ्तार हमारी दो किलोमीटर प्रति घंटा आ गई। कितनी आ गई, दो किलोमीटर प्रति घंटा। सवाल में बोला गया अब धारा की रफ्तार अगर दो आ चुकी है, ठीक है, तो आपको यहाँ पता चल गया कि नाव की रफ्तार कितनी है, तो बोलोगे सर नाव की रफ्तार तीन है, धारा की रफ्तार कितनी है, दो है। सवाल में पूछा क्या है, बोला what must be the speed, ठीक है, what must be the speed for the boat, ठीक है। मतलब यहाँ पर देखो पता है क्या है, असल में आपका एग्जामिनर क्या किया है, आपका एग्जामिनर ऐसा किया है कि एक डिस्टेंस दे दिया है, ठीक है, उसके बाद उसने एक टाइम दे दिया है आपको, ठीक है, और टाइम दे दिया है और साथ में नाव की स्पीड दे दी है, और तब आपसे धारा की स्पीड निकलवाई है। फिर बोला है ठीक है तुम धारा की स्पीड निकाल दी है ना, अब तुम हमको ये बात बताओ, ठीक है, कि वही बोट अगर ए से बी तक जाए यानी 20 किलोमीटर की दूरी को तय करे और वह 80 की 80 मिनट में दूरी को तय करना चाहती है, तो बताओ उस केस में नाव की स्पीड क्या होनी चाहिए। मतलब अब हमें नाव की स्पीड को तीन किलोमीटर नहीं लेना है, वही बोट ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जाए, वही बोट ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जाए, यानी अब यहाँ पर उसको जो टाइम लगना है उस बोट को वो कितना लगना है, तो 80 मिनट। तो टाइम बराबर हम क्या बोलते हैं, टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अब नाव को समय कितना लगना है, तो 80 मिनट, तो 80 मिनट को घंटे में बदलोगे 80 बटे साठ, और पॉइंट ए से बी तक जाएगा और ए से बी तक की दूरी कितनी है, तो 20 है, तो 20 लिखेंगे, ठीक है। और ए से बी तक वो कहाँ जाता है, तो डाउनवर्ड जाता है, यानी धारा की दिशा में जाता है।
दिशा में जाता है तो नाव के स्पीड को क्या मान लो, नाव के स्पीड को ऐसे मान लो बी फॉर बोट, और धारा की रफ्तार को कितना मान लो तो दो मान लो यहाँ पे। समझ में आ गया मेरा बात, ठीक है। अब आप काटेंगे 20 से कटेगा चार बार में, चार से कटेगा पंद्रह बार में, तो b plus two बराबर पंद्रह, तो b का मान कितना आ जाएगा, बोट का मान तेरह किलोमीटर प्रति घंटा, यानी option number B for Baahubali जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। पहले क्या करना था, इस रिलेशन का इस्तेमाल करके हमें जो है धारा की गति निकालनी थी। अब जब धारा की गति आ गई तो बोला है ठीक है तुम 20 मीटर, 20 किलोमीटर तुम जाओ, धारा के तुम दिशा में ही जाओ, लेकिन उस केस में तुम बताओ कि नाव की स्पीड क्या होगी अगर तुम 80 मिनट में पहुँच जाते हो तो, ठीक है। तो पहला रिलेशन इस्तेमाल करके y निकाला, फिर उस y को पुट करके हमने क्या निकाला, तो दोबारा से बोट की स्पीड निकाली, ठीक है। दोबारा से क्या निकाली, बोट की स्पीड निकाली। क्लियर है? मैंने कहा था ना आज के सवाल अच्छे अच्छे हैं, ट्रिकी क्वेश्चंस है। चलिए आ जाइए क्वेश्चन नंबर 37 पे आ जाइए। 37 बहुत मजेदार सवाल एक और सेम तरीके से कहा गया है, एक नाव जो है वो नीचे जाती है 160 किलोमीटर और वापस से आ जाती है, इस तरीके से उसको कुल समय लगता है 20 घंटे, ठीक है। पूरा राउंड ट्रिप मारने में उसको जाकर आने में कितना समय लगता है, तो 20 घंटे, ठीक है। फिर बोला गया अगर नाव की जो रफ्तार है, अगर हम स्पीड थी सॉरी, अगर हम रिवर की रफ्तार को दोगुनी कर दें, अगर हम धारा की रफ्तार को दोगुनी कर दें, ठीक है, तो जाकर आने में कितना लगेगा, 32 घंटा लगेगा। समझ रहे हो क्या हो सकता है, कभी आपका एग्जामिनर ऐसा बोल देगा अगर तुम नाव की स्पीड को दोगुना कर दो तो क्या होगा, अगर तुम धारा की स्पीड को दोगुना कर दो तो तुम्हें इतना समय लगेगा। तो आपको बोला गया है speed of boat in still water, बताओ। अब एक और बात बताते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतीस को देखो और एक बहुत ही ब्यूटीफुल क्वेश्चन आया है इस बार के आपके पेपर में, और मेरा दिल गार्डन गार्डन हो गया वो सवाल को देख के, इतना ब्यूटीफुल क्वेश्चन है। सेम पैटर्न पर सीजीएल 2020 टीयर वन, ठीक है, बिल्कुल जब मेरी शीट बन रही थी तब मैंने वो क्वेश्चन डाल दिया था, ठीक है। जब डाला था, जब शीट बन रही थी तो मैं सोच भी रहा था यहाँ पर बैठ के कि ऐसा भी पॉसिबिलिटी हो सकता है जहाँ पर बच्चे का दिमाग ही काम ना करे और वो सोचेगा कि हम सवाल को ऑप्शन से लेकर करेंगे, ठीक। तो वैसा क्वेश्चन जो आपने अभी देखा था वो मैंने डाला हुआ था, और अभी देखो तो जब मेरा शीट तो बहुत पहले बन गया था आपको अगस्त के टाइम पे बोट एंड स्ट्रीम का, और उसके बाद आपका ये पेपर हुआ है। पेपर जब हुआ है तो आप देखिए 2020 के सीजीएल के पेपर में सेम कंसेप्ट पर सवाल पूछा गया है कि एक बोट जो है वो राउंड ट्रिप मारती है ए से बी तक टी घंटे में, ठीक है, और उसके बाद जो है वापस आती है, तो उसको देखो ए से बी तक जाता है और वापस आता है, इस हिसाब से उसको लगता है टी घंटा। अगर यहाँ पर इस पर्टिकुलर क्वेश्चन पे बोला गया है स्पीड, ठीक है, if its speed in still water, अगर नाव की स्पीड को दोगुनी कर दी जाए तो उसको समय का अस्सी बटे एक सौ इकसठ टी लगेगा। तो यहाँ उनका रेशियो पूछा गया है, मतलब कोई डिफरेंस नहीं है ये वाले क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 47 में आप देखेंगे, ठीक है, और क्वेश्चन नंबर 47 के साथ आप 37 को देखिए, 10 सवाल के बाद है।
इस पर्टिकुलर सवाल में मैंने आपको डेटा दे दिया, ये सवाल थोड़ा आसान हो गया। लेकिन जो सीजीएल वाले ने पूछा उसको और टफ बनाकर उसने पूछा हुआ है, वहाँ पर उसने कोई डेटा नहीं दिया है। ठीक, यहाँ पर मैंने आपको डिस्टेंस भी दे दिया है। क्यों मैंने डिस्टेंस दिया और डेटा दिया है? ताकि आप एग्जैक्ट वैल्यू बता पाएँ। लेकिन जो सीजीएल में पूछा गया क्वेश्चन है, उसमें कोई डिस्टेंस नहीं दिया गया है, कोई टाइम नहीं दिया गया है। तो जब वो ना डिस्टेंस देंगे ना वो टाइम देंगे तो हम उनको एग्जैक्ट वैल्यू कहाँ से देंगे? तुम दूध दोगे, चीनी दोगे, चाय पत्ती दोगे, तब तो हम तुमको चाय बना के देंगे। तो उसी तरीके से उन्होंने जब हमें कोई वैल्यू नहीं दिया तो हम उनको सिर्फ रेशियो दे सकते हैं। लेकिन अगर हमारा एग्जामिनर हमें वैल्यू देता है तो हम उनको वैल्यू निकाल के दे सकते हैं। ठीक, अब 99% क्राउड जो है इसको ऑप्शन से करने का कोशिश करता है और वहाँ पर उसको चित मिलता है। चित कैसे मिलेगा? मतलब होता है क्या, बहुत बार आप फंस जाते हैं, उलझ जाते हैं, तो आपको ऐसा काम नहीं करना है। ठीक है, सबसे बढ़िया है इस सवाल को बेसिक तरीके से बनाने का। शॉर्टकट मेरे पास हज़ार है, लेकिन फ़ायदा आपके पेपर में वो कुछ भी नहीं करने वाला है। सिंपल सा सवाल बोला गया, आप मुझे बताओ, बस जो बच्चे को मेरा ट्रिक याद है वो हमेशा ध्यान रखेगा तो सवाल को सेकेंडों में बना पाएगा। मैंने आपको क्या कहा था? मैंने आपको कहा था कि अगर कोई नाव पॉइंट ए से बी तक जाती है और वापस बी से ए तक आती है तो टोटल टाइम कितना लगता है? टी लगता है। उसी तरीके से यहाँ पर ए से बी तक जाने में, बी से ए तक आने में लगते हैं 20 घंटे। जाकर आने में कितना लगता है? 20 घंटा। यानी टाइम बराबर हम मानते हैं तो क्या मानते हैं? Two D x divided by x square minus y square. पता है कि नहीं पता है बोलो? तो टाइम के जगह पर कितना दिया गया है जनाब? तो टाइम की जगह पर बोला गया है 20 घंटा। ठीक है, तो बोलेंगे टू इंटू डिस्टेंस कितना है 160, नाव की स्पीड को मानो x डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा x square minus y square, और बराबर कितना है बताओ जल्दी से, तो 20 घंटा। कोई समस्या की बात। दूसरे वाले में आ जाओ तो बोला गया है सेम डिस्टेंस तुम जाना चाहते हो, यानी टू डी एक्स, देखो two D x divided by, अब यहाँ पर आप जो है रिवर के स्पीड को दोगुना कर देते हैं, यानी एक्स स्क्वायर तो एक्स स्क्वायर ही रहेगा और वाई वैल्यू अपनी दोगुनी हो जाएगी, यानी वाई जो हो जाएगा फोर वाई स्क्वायर हो जाएगा, और इस हिसाब से 20 के जगह कितना समय लगेगा, 32 लगेगा। मेरी बात को आप समझ पाए? मेरी बात को आप समझ पाए या नहीं समझ पाए कि two D x divided by x square minus y square बीस था, two D x divided by इतना माइनस इतना बराबर हमारा बत्तीस था। अब देखो हमारे पास दो प्यारे प्यारे खूबसूरत इक्वेशन बन गए हैं। अब ये दो खूबसूरत इक्वेशन बन गए हैं तो इनको कैसे सॉल्व करोगे? अब देखो यहाँ पर गौर से, तो आप बोलोगे सर ये जो दो इंटू एक सौ साठ इंटू इतना है ना, या तो आपके पास दो तरीके से सवाल को सॉल्व करने के, ऊपर वाले का मान बराबर twenty into x square minus y square रख दो, या सबसे बढ़िया कुछ ना चले तो इनको आपस में भाग कर दो। एक ऊपर अलग इक्वेशन था, एक नीचे अलग इक्वेशन है।
मेरी बात को समझ गए? ऊपर नीचे आपस में भाग कर दो। दो एक सौ साठ और एक्स और दो एक सौ साठ, एक सौ एक्स आपस में कट जाएँगे। नीचे वाला ऊपर चला जाएगा, ऊपर वाला नीचे चला आएगा। क्यों? क्योंकि ए बटे बी को जब भाग करते हो, सी बटे डी के साथ, ठीक है? और मान लो यहाँ पर कि ए और सी कट जाता है तो क्या डी ऊपर नहीं जाता? बिल्कुल। और बी नीचे नहीं आता? बिल्कुल। आता है कि नहीं आता है? तो बस वही बात है, इसको ऊपर भेज देंगे तो बोलोगे sir x square minus four y square, ठीक है? और नीचे क्या आ जाएगा? नीचे आ जाएगा x square minus y square बराबर होगा। इनका आपस में अनुपात लेंगे चार से पाँच बार में, चार से आठ बार में, ये वैल्यू आ जाएगी पाँच बटे आठ। ये वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे भाई? पाँच बटे आठ। समझ में आ गया? अलग से लिख लो यहाँ पर कि x square minus y square divided by x square minus four y square और ये वैल्यू आ जाएगी पाँच बटे आठ के। आठ से गुना करोगे तो आठ एक्स स्क्वायर, पाँच से गुना करोगे तो पाँच एक्स स्क्वायर। समझ में आ गया? कॉम्पोनेंडो डिविडेंडो चाहो तो लगा सकते हो और नहीं लगाना चाहते तो कोई बात नहीं। आठ एक्स स्क्वायर यहाँ है, पाँच एक्स स्क्वायर यहाँ है, तो कितना मिलने वाला है? ठीक है, आठ में से पाँच गया तो तीन मिलने वाला है। माइनस आठ यहाँ पर है, ठीक है, गौर से देखो, माइनस आठ यहाँ पर है। समझ में आई मेरी बात यहाँ पर? एक मिनट एक मिनट एक मिनट, सवाल में यहाँ है ना ऊपर गड़बड़ लिख दिया, ये वाला पॉइंट ऊपर जाएगा तो x square minus four y square आ जाएगा और नीचे आ जाएगा x square minus y square. अब ठीक है, अब देखो आठ एक्स स्क्वायर यहाँ है, पाँच एक्स स्क्वायर यहाँ है, तो सही तो लिखा था, तीन एक्स स्क्वायर यहाँ पर आएगा। माइनस बत्तीस वाई स्क्वायर है और माइनस पाँच वाई स्क्वायर है, तो बत्तीस में से पाँच गया तो बोलोगे सर सत्ताईस वाई स्क्वायर आएगा। कितना आएगा? सत्ताईस वाई स्क्वायर आएगा। मेरी बात को समझ गए या नहीं समझ गए? कितना आएगा? सत्ताईस वाई स्क्वायर आएगा। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो काटोगे तीन से कितनी बार में? नौ बार में कटेगा। तो एक्स स्क्वायर का मान अगर नाइन वाई स्क्वायर है तो क्या हम एक्स का मान तीन वाई नहीं लिख सकते हैं? बोलो तीन वाई लिख सकते हैं कि नहीं? तो बोलोगे हाँ सर तीन वाई लिख सकते हैं। एक्स का मान हम कितना लिख सकते हैं? तो तीन वाई लिख सकते हैं। अब यहाँ पर x का मान तीन वाई पुट करो, y का वैल्यू आ जाएगा और y का वैल्यू आ जाएगा तो x की वैल्यू पुट कर दोगे। मेरी बात समझ में आ गया? X के जगह पर कितना लिख सकते हो? देखो रूट लगा दिया ना मैंने दोनों जगह पे, तो x की वैल्यू तीन वाई, या तो ऊपर वाले में रख दो नहीं तो नीचे वाले में, जिसमें इच्छा हो। तो आपने कहा सर नीचे वाले में रख देते हैं, तो दो इंटू सोलह और इंटू एक्स का मान कितना है? तो बोलोगे सर एक्स के जगह पे तीन वाई रखेंगे, ठीक। फिर एक यहाँ पर तीन वाई, तीन का स्क्वायर कितना हो गया? तीन का स्क्वायर नौ, नौ में से चार गया तो कितना हो गया? पांच वाई स्क्वायर, और बराबर में कितना है? तो बत्तीस है यहाँ पे, ठीक है। सोलह और दो बत्तीस को पूरा का पूरा तहस नहस कर देंगे, वाई की वैल्यू वाई खत्म हो जाएगी, ठीक है। टू डी एक्स, वाई की वैल्यू कितनी है? वाई की वैल्यू तीन, नौ स्क्वायर में से गया चार, बत्तीस आ जाएगा। देखो सोलह और दो बत्तीस खत्म, वाई से वाई हमारा खत्म, तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई? तीन बटे पांच आ गई।
Speed of boat in still water. एक मिनट, x upon Y की वैल्यू तीन बटे एक आई है ना, x की वैल्यू तीन वाई आई है, तो दो इंटू एक सौ साठ इंटू एक्स के जगह पर कितना लिखेंगे, दो इंटू एक सौ साठ इंटू, ठीक है, अच्छा यहाँ एक सौ साठ है, माफ करना, यहाँ पर एक सौ साठ है, ये लिखना भूल गया हूं मैं, सोलह लिख दिया था, दो इंटू एक सौ साठ इंटू एक्स है, ठीक है, और तब ये कटा था, तो दो इंटू एक सौ साठ इंटू वाई की वैल्यू कितनी है, तीन वाई है। डिवाइड करेंगे, नाइन वाई में से फाइव वाई गया तो बोलेंगे नाइन वाई में से फोर वाई गया तो फाइव वाई बराबर कितना, बत्तीस के, सोलह और दो बत्तीस से बत्तीस खत्म, पाँच से काटोगे दो बार में खत्म, वाई से वाई खत्म, वाई की वैल्यू कितनी आ गई, वाई की वैल्यू तुम्हारी छः आ गई, वाई की वैल्यू छः है तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, अट्ठारह आ गई। ऑप्शन नंबर जो डी है वो करेक्ट आंसर है। सभी का कमेंट मुझे दिख रहा है, देखते चलो। सवाल में सिंपल बोला है कि जब आप किसी बिंदु पर जाकर आते हैं तो आपको समय लगता है 20 घंटा। अगर आप अपने रफ्तार को दोगुना कर लेते हैं, मतलब धारा के रफ्तार को दोगुना कर लेते हैं तो 32, यानी पहला इक्वेशन था, ये दूसरा इक्वेशन था, हमने दोनों का रेशियो लिया। रेशियो लेने के बाद हमें पता चला एक्स का मान तीन वाई है। अगर यहाँ एक्स बराबर तीन वाई आप नहीं लिखना चाहते तो आप ऐसा भी कर सकते हो, एक्स बटे में वाई बराबर तीन बटे एक, यानी एक्स और वाई की वैल्यू तीन रेशियो वन में है, तो x को थ्री के मान सकते हो, y को k मान सकते हो। फिर यहाँ पर इसको k में रखते, इसको भी k में रखते, इसको भी k में रखते, k का मान आपका तीन आता और उस हिसाब से फिर आप आगे, सॉरी k का मान छः आता और तब छः को आप तीन के साथ गुना करते तो आपका मान अट्ठारह आ जाता। तो वो डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप k मानकर कर लो, कैसे मानकर कर लो। फिलहाल हमने यहाँ पर देखा x की वैल्यू आई, यहाँ पर रखा तो y की वैल्यू आई और y को रखा तो x की आई। या आप उल्टा यहाँ पर ऐसे भी कर सकते थे अगर आप चाहते तो कि सीधा y की वैल्यू x के टर्म में निकाल दो तो y भी x के ही टर्म में आ जाएगा, ये भी x के टर्म में है ही है, ये भी x है ही है, तो सीधा x की वैल्यू आ जाएगी। ये दोनों ऑप्शंस, बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं आपके पास जो आप सवाल के पास पहुंचते हैं तो, ठीक है, जो आप सवाल के पास पहुंचते हैं। जैसे मेरे पास y का वैल्यू मुझे निकालना आसान लगा था, मैंने निकाल दिया, यहाँ पर रख दिया, अठारह आ गया, बात खत्म, ठीक है, समझ में आया। क्वेश्चन नंबर देखो अट्ठा-, अड़तीस भी कर लिया हम लोगों ने, ठीक है, 41 तक कर लिया, 44 पे आ जाओ। एक और बेहतरीन क्वेश्चन से सामना होता है आप लोगों का। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि ये सवाल को आप छोड़ नहीं सकते हैं, क्योंकि देखिए पहली बात तो ऐसा कहा जाता है, कुछ अनपढ़ गंवार लोग जो है वो ये बता देते हैं लोग, ठीक है, कि भैया देखो बोट एंड स्ट्रीम जो है वो तुम्हारा आता नहीं है प्री में, ठीक, क्योंकि उनको शायद पढ़ाना उस लेवल का नहीं आता है। और जब पढ़ाने लगते हैं तो फिर बोलते हैं कि देखो बोट एंड स्ट्रीम आएगा तो प्री में बस इतनी सी लेवल का आएगा, हाई लेवल का नहीं आएगा। लेकिन आप इस सवाल को देखिए कहाँ पूछा गया है, सीजीएल में पूछा गया है, और कितना बढ़िया लेवल पूछा गया है प्री में, ठीक है। तो आज के टाइम पे बस इतना समझ लीजिए, आप हर किसी के बात पे विश्वास नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो उन्हीं बातों पे विश्वास करें जो आपके सामने है, जो फैक्ट आपके सामने है। पहले क्या होता था उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, जमाना बदल चुका है, ठीक है। अब जमाना बदल चुका है तो आपको थोड़ा सा तगड़ा प्रैक्टिस करके चलना है।
ठीक, समझ में आ गया बात? बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस आते हैं आपके पेपर में, ठीक है। हर टॉपिक को अपने आप को क्लियर कर चलना है। अब सवाल में बोला गया तो एक्स और वाई नाम के दो पॉइंट है, तो देखेंगे यहाँ बड़ा खूबसूरत तरीके से सवाल में बोला गया है, एक आपका पॉइंट एक्स है, दूसरा पॉइंट आपका वाई है। और यहाँ पर फिर क्या बोला गया है, पी और क्यू जो है वो इस स्ट्रेट लाइन को तीन पार्ट में डिवाइड कर देता है। यानी अगर हम बात करें तो प्रत्येक जगह पर जो डिस्टेंस है ये भी डी है, ये भी डी है और ये भी डी है। बोला गया है एक्स वाई नाम का जो पॉइंट है वो सीधी रेखा है, उसमें जो है पी क्यू नाम के दो पॉइंट है, पी एंड क्यू जो है वो डिवाइड कर देते हैं इस स्ट्रेट लाइन को तीन बराबर पार्ट में। सवाल में बोला गया है जो रिवर है वो पहले कहाँ से जाता है, ठीक है, the river flow along X Y, river इस दिशा में बह रही होती है, नदी की जो रफ्तार है, जो धारा है वो एक्स से वाई की तरफ है। फिर उसके बाद क्या बोला गया है, बोला गया है time taken by boat to row from X to Q, जितना समय एक्स से क्यू तक जाने में लगता है, ठीक है, और वाई से क्यू तक जाने में जो समय लगता है उनका अनुपात कितना है, तो उनका अनुपात चार अनुपात पाँच है। यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक जाने में जो समय है और वाई से लेकर क्यू तक जाने में जो समय है उस समय का अनुपात चार अनुपात पाँच है, ठीक। और फिर आपसे बोला गया है बताओ speed of boat down stream कितना होगा, ठीक है, और रिवर का कितना होगा बता दीजिए जल्दी से। यानी हमसे डाउन स्ट्रीम धारा की दिशा में और उसके बाद नदी का जो रफ्तार है वो हमसे पूछा गया है कितना होगा। तो बहुत आसान क्वेश्चन है, कोई दिक्कत की बात नहीं, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। आप मुझे बताओ यहाँ से लेकर यहाँ तक जाने में और यहाँ से लेकर यहाँ तक जाने में जो टाइम का रेशियो है वो कितना है, तो बोलेंगे चार अनुपात पाँच, ठीक है। टाइम का जो रेशियो है वो कितना है, तो चार अनुपात पाँच है, बस इतना ही आप बोलेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं। आपने यहाँ से लेकर यहाँ तक पॉइंट को कवर किया, यहाँ से लेकर यहाँ तक। टाइम का रेशियो कितना है बताएँगे, टाइम का रेशियो चार अनुपात पाँच है। टाइम किसके बराबर होता है बताओ, टाइम किसके बराबर होता है, तो बोलोगे sir time distance upon speed के बराबर होता है। यानी जब नाव एक्स से लेकर क्यू तक जा रही थी तो कितना डिस्टेंस तय कर रही थी, तो बोलोगे सर टू डी, ठीक। और स्पीड उसका कितना था, तो एक्स से लेकर वाई तक जाने में, एक्स से लेकर वाई तक जाने में उसका जो स्पीड था वो था एक्स प्लस वाई, ठीक, क्योंकि वो धारा की दिशा में जा रही थी। जब नाव वाई से लेकर क्यू तक आ रही थी तो वो डिस्टेंस कितना तय कर रही थी, डी, और उसका स्पीड कितना था, तो बोलोगे सर एक्स माइनस वाई था। स्पीड कितना था, तो एक्स माइनस वाई था। मेरी बात समझ गए आप यहाँ पे, स्पीड कितना था तो एक्स माइनस वाई था। कोई समस्या की बात यहाँ। उसके बाद आप यहाँ पर देखिए तो आपको बोला गया है सवाल में कि जब आप ऐसे जा रहे थे और ऐसे जा रहे थे तो जो समय का अंतर था या जो रेशियो था वो कितना था, तो फोर रेशियो फाइव था, ठीक है। कितना था रेशियो, तो फोर रेशियो फाइव था। ये टाइम का आपको रेशियो दिया गया है, टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड, टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड, दोनों लिख लिया। हमारा डी से क्या हो गया, डी खत्म हो गया, ठीक है। दो से जो है हमारा क्या हो गया, चार, दो बार में खत्म हो गया।
ठीक है? X minus Y कहाँ जाएगा? अब आप यहाँ बोलेंगे तो इसको रिवर्स मार देंगे तो बोलेंगे सर यहाँ पर देखो x minus Y ऊपर और x plus Y नीचे। तो x minus y divided by x plus y बराबर होगा दो बटे पाँच के। यहाँ से अगर आप सीधा के सीधा वैल्यू निकालेंगे तो आपको x बटे y की वैल्यू आ जाएगी। कैसे आएगी? पाँच में दो को जोड़ेंगे तो सात आएगा, पाँच में से दो को घटाएँगे तो तीन आएगा। ये आपका x और y का वैल्यू आ जाएगा। किसका वैल्यू आ जाएगा? तो x और y का वैल्यू आ जाएगा। समझ गए आप मेरी बात को? कोई परेशानी की बात है आपको यहाँ पे? X और y की वैल्यू आ गई। सवाल में बोला गया है कि डाउन स्ट्रीम और रिवर का कितना होगा? तो डाउन की वैल्यू हमारी 10 हो जाएगी और रिवर की वैल्यू तीन हो जाएगी। दस अनुपात तीन जो है वो हमारा क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा। अब इस सवाल को इससे भी शॉर्ट में किया जा सकता है, ठीक है? इस सवाल को इससे भी शॉर्ट में किया जा सकता है, कैसे किया जा सकता है वो देखो। अगर मानो मुझे ऐसे सवाल को नहीं करना होता, मैं यहाँ पर शॉर्ट कर लेता। मैं सिंपल का सिंपल एक बात पूछता अपने आप से कि देख भाई, शुरू में जब वो गया था तो कितना डिस्टेंस वो तय किया? टू डी डिस्टेंस तय किया वो? बताओ। शुरू में जब वो गया तो डिस्टेंस कितना तय किया था? टू डी डिस्टेंस तय किया था। मैं मानता हूँ यहाँ पर कि ये जो तीन पॉइंट है ना एक्स और वाई नाम का है और इसके बीच में दो पॉइंट दिए गए हैं। हर किसी के डिस्टेंस को के मान लो, के मान लो, के मान लो। तो शुरू में जो उसने डिस्टेंस तय किया था वो टू के तय किया था और डाउन स्ट्रीम गया था तो डाउन स्ट्रीम की स्पीड को डी मानता हूँ और वो किसके बराबर है? तो वो चार के बराबर है। फिर उसके बाद जो है वो कितना गया तो बोलोगे सर तीन यहाँ पर कितना जाएगा? ठीक है, उसके बाद उसने जो दूरी तय की थी वो तीन के तय की थी और यू बराबर कितना आएगा? पाँच के। दो से के से के खत्म और दो से काटोगे दो बार में तो आपका सीधा अप और डाउन की वैल्यू कितनी आ जाएगी? तो अप और डाउन की वैल्यू दो बटे पाँच। आप खुद मुझे बताओ यहाँ पे सवाल में रेशियो किसका पूछा गया है? तो डाउन का पूछा गया है और बोट का पूछा गया है। तो डाउन की वैल्यू तो साफ़ तौर पर दिख रही है कितनी होगी? पाँच। और बोट का पूछा गया है तो पाँच और दो सात का कितना हो जाएगा? आधा। ठीक है, सॉरी, बोट का नहीं, रिवर का पूछा गया है। किसका पूछा गया है? रिवर का पूछा गया है। तो पाँच में से दो गया यानी तीन का आधा। अब यहाँ पर रेशियो निकालोगे तो कितना आ जाएगा? दस अनुपात तीन। आप ऐसे भी आंसर दे सकते हो। सबसे पहले ratio of speed of boat to that of current ten ratio three जो है वो करेक्ट आंसर आ जाएगा। दोनों तरीके से आप कह सकते हो। आ, मैंने यहाँ क्या किया, x minus y x plus y ना लेके बस उसके जगह पे डी ले लिया। डी ले लिया तो क्या हो गया, मैं सीधा डी अपॉन you की वैल्यू निकाल पाया। ठीक है, मेरा और आसान हो गया ना सवाल, यू ऊपर चला गया, डी नीचे आ गया, कॉम्पोनेंटो डिविडेंडो का चक्कर ही नहीं पड़ा, दो बटे पाँच पे आ गया। ठीक है, डी की वैल्यू इतनी हो गई, नाव की वैल्यू दोनों का आधा, इस तरीके से हमने रेशियो निकाल लिया। तो यही सवाल देखो, एक अगर एक्स प्लस वाई मान के कर रहे हो तो थोड़ा लफड़े में पड़ रहे हो, लेकिन अगर वहीं डी यू मानकर कर लेते हो तो आसानी से हो जाता है। अब ये आपके ऊपर डिपेंड होता है। और सबसे बड़ी बात है कि रेशियो दिया गया है तो रेशियो ही लिया करो। ठीक है, रेशियो दिया गया है तो रेशियो ही लिया करो। बाकी नॉर्मल रेशियो के मेथड से मैंने क्यों नहीं सॉल्व किया, क्योंकि दोनों के जगह पर डिस्टेंस जो है वो अलग अलग है।
ठीक है, चलो आ जाओ क्वेश्चन नंबर 45 में। एक और धमाकेदार सवाल, बढ़िया, सीजल टीयर वन 2020 में पूछा गया है, बढ़िया सवाल भैया। देखो बोला गया 27 किलोमीटर अप स्ट्रीम जाते हो, 33 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाते हो 6 घंटे में, उतने ही समय में 36 किलोमीटर अप स्ट्रीम जाते हो, 22 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाते हो। बताओ तुमको 36 किलोमीटर अप स्ट्रीम जाने में और डाउन स्ट्रीम जाने में कितना समय लगेगा। दोनों केस में क्या है, टाइम बराबर है। दोनों केस में क्या है, टाइम बराबर है, यानी हम ऐसा लिख सकते हैं कि 27 यू, ठीक है, और प्लस क्या हो जाएगा 33 वी, 27 you plus 33 we, जो समय लेगा उतना ही समय, ठीक है, कितना समय ले रहा है तो बोलेंगे सर छः घंटा ले रहा है। और यही जो वैल्यू है ये किसके बराबर है, तो यही वैल्यू जो है वो छत्तीस यू, ठीक है, छत्तीस यू और प्लस कितना है भैया बाईस वी के बराबर है। मेरी बात को समझिएगा, यानी ये वैल्यू इसके बराबर, ये वैल्यू इसके बराबर, तो क्या पहली वाली जो वैल्यू है वो दूसरी वाली वैल्यू के बराबर है बताओ। ये भी समय छः घंटा, ये भी समय छः घंटा, तो बताओ मुझे तैंतीस में से बाईस गया तो कितना आ जाएगा, ग्यारह वी आ जाएगा, और छत्तीस में से सत्ताईस गया तो कितना आ जाएगा, नाइन यू आ जाएगा। यानी यहाँ से अगर हम बात करेंगे तो वी बटे यू का जो मान होगा वो नौ बटे सॉरी तैंतीस में से बाईस जाएगा तो कितना आ जाएगा, सत्ताईस अप है, तैंतीस डाउन है, सेम टाइम में छत्तीस अप है और बाईस डाउन है, तो तैंतीस में से बाईस गया तो ग्यारह और छत्तीस में से सत्ताईस गया तो नौ, ठीक है। यहाँ पर ये v है और ये u है, तो v बटे u बराबर, ठीक है, v बटे u बराबर देखेंगे यहाँ पर v बटे में u बराबर कितना आएगा तो नाइन बटे इलेवन, v बटे u बराबर नाइन बटे इलेवन, तो हम ऐसा भी कह सकते हैं डाउन बटे अप बराबर, डाउन बटे अप बराबर ग्यारह बटे नौ, डाउन बटे अप बराबर ग्यारह बटे नौ। समझ में आ गया? आप बोलोगे सर डाउन और अप को आप ग्यारह और नौ कैसे लिख दे रहे हो, डाउन और अप को आप ग्यारह और नौ कैसे लिख दे रहे हो, तो मेरे भाई वन अपॉन भी, देखो भी का उल्टा क्या होता है, भी का उल्टा डाउन होता है, तो भी अगर नौ है समझना तो भी का उल्टा नीचे चला जाएगा और यू का उल्टा ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर डाउन अपॉन we जो है क्या हो जाएगा, देखो डाउन बराबर क्या होता है, डाउन बराबर वन अपॉन we होता है, मेरी बात को समझो, यानी वन अपॉन we यानी ग्यारह डाउन की वैल्यू और नौ इसकी वैल्यू है। सवाल में बोला गया, आप देखो यहाँ पर आप चाहो तो किसी भी तरीके से, या आप इसको छोड़ो, आप इसको अगर ऐसे नहीं समझ पाते हो तो एक काम करो, v upon you का मान किसमें ले लो, के में ले लो, कि v upon you का मान नाइन के और इलेवन के ले लेते हैं। अब आप या तो पहले में पुट कर दो या दूसरे में पुट कर दो, ठीक है। V और u का मान k में आ गया, इस k के मान को पहले में पुट कर दो या दूसरे में पुट कर दो। तो आप बोलोगे सर किसी में भी पुट कर लो, मान लो मैंने कहा v का मान आप इसमें पुट कर दो, u का मान ग्यारह के है, तो लिखेंगे सत्ताईस इंटू ग्यारह के, ठीक है, जमा कितना है तैंतीस इंटू we का मान कितना है बताओ, तैंतीस इंटू नाइन के, और बराबर में कितना है छः है।
ठीक है, सत्ताईस इसको गुना करोगे तो सात सात दो नौ टू नाइन्टी सेवन और तैंतीस को इसको गुना करोगे तो नौ त्रिके सत्ताईस, नौ त्रिके सत्ताईस और ये भी टू नाइन्टी सेवन। दिख रहा है आपको यहाँ पे 300 में तीन की कमी 300 में तीन की कमी यानी 600 में 6 की कमी। तो 600 में 6 की कमी यानी 594 के बराबर में कितना हो जाएगा? 594 के बराबर में 6 हो जाएगा। समझ में आ रहा है मेरी बात को? 594 के बराबर में 6 6 से काटोगे तो छः नवा चौवन, छः नवा चौवन तो जो के का मान आएगा, के का मान कितना आएगा? वन अपॉन नाइन्टी नाइन आ जाएगा। के का मान कितना आ जाएगा? वन अपॉन नाइन्टी नाइन आ जाएगा। ठीक है? क्या के का मान निकालना ज़रूरी है क्या? सवाल में बोला गया है कितने समय में वो 36 किलोमीटर अप स्ट्रीम जाएगा, यानी 36 यू और 44 क्या बोला गया है? वी बोला गया है। 36 यू और 44 वी 36 यू और 44 वी का मान कितना है? ठीक है, के का मान आ गया ना, अब के का मान आ गया तो हमसे बोला गया है कि 36 किलोमीटर अप स्ट्रीम और 44 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाने में कितना समय लगेगा। तो आप बोलेंगे, सर देखो बात ऐसी है 36 किलोमीटर अप स्ट्रीम का मतलब हो गया 36 यू और 44 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम का मतलब हो गया 44 यू, ठीक है 44 वी और बराबर क्या होगा, तो ये हमारा हो जाएगा बराबर टाइम के टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड, ठीक है। U का मान कितना है बता दो, तो u का मान है 11 है, 11 को 36 के साथ गुना करेंगे 6 6 3 9 और 300 इतना, और v का मान कितना है तो बोलेंगे 9, 9 चौके 36, 9 चौके 36 और तीन सौ छियानवे, चार सौ में 4 की कमी, 400 में 4 की कमी, 800 में 8 की कमी, तो बोलेंगे सात सौ बानवे, सात सौ बानवे क्या बताना है, सात सौ बानवे के बताना है, सात सौ बानवे के बताना है, और सात सौ बानवे इंटू के का मान कितना है तो एक बटे निन्यानवे यहाँ पे। ग्यारह से काटो सात बार में, ग्यारह से काटो दो बार में, ग्यारह से काटोगे नौ बार में, नौ से काटोगे आठ बार में, तो समय तुम्हारा कितना लगेगा, आठ घंटा लगेगा। ऑप्शन नंबर जो ए है वो कितना हो जाएगा, आठ घंटा हो जाएगा। ठीक है, ठीक, सत्ताईस यू और तैंतीस यू का मान छः दिया हुआ है, छत्तीस यू और बाईस यू का मान दिया गया है, we upon you का मान आ गया, वहां से हमने के का मान निकाला, और हमें, मुझे नहीं लगता कि के का मान निकालने की यहाँ आवश्यकता भी है, मुझे नहीं लगता यहाँ के का मान निकालने का कोई भी आवश्यकता है, कोई भी आवश्यकता है के का मान निकालने का, मुझे नहीं लगता है। सत्ताईस किलोमीटर अप स्ट्रीम, तैंतीस किलोमीटर डाउन स्ट्रीम, छः घंटा लगता है।
बिल्कुल, ऐसे जो है मुझे नहीं लगता कि एक काम करते हैं, इसको ऐसे रहने देते हैं, इसको और शॉर्ट में बनाने का प्रयास करते हैं, देखते हैं कि क्या इसको और शॉर्ट में बनाया जा सकता है। मान लो इन सभी चीज़ों को हटा दो यहाँ, के वे का मान सब कुछ हटा दो यहाँ पे, ठीक है। आप ऐसे समझो कि 27 किलोमीटर अप स्ट्रीम जाने में, 33 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाने में हमें लगते हैं सिक्स आवर। उसी तरीके से 36 किलोमीटर अप स्ट्रीम जाने में और 22 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाने में हमें लगते हैं छः घंटे। ठीक है, हमें लगते हैं कितना घंटे, छः घंटे लगते हैं सवाल में। ठीक, उसके बाद जो है यहाँ पर बोला गया है 36 किलोमीटर जाना है और 44 किलोमीटर और जाना है। ठीक है, यहाँ पर कुछ तो थोड़ा सा एक रिलेशन निकाला जाए तो क्या निकाला जा सकता है, नाइन you और ग्यारह वी. ठीक है, नाइन you और ग्यारह वी, यहाँ पर कुछ तो रिलेशन निकालो। चलो वी का मान के के फॉर्म में ना लिखो, चलेगा, कोई समस्या की बात नहीं है। ठीक है, आप इसी रिलेशन से निकाल सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। ग्यारह वी का मान कितना है, तो ग्यारह वी का मान नाइन you है, आप इसी रिलेशन से निकाल सकते हो। ठीक है, आप इस रिलेशन से भी निकाल सकते हो, ग्यारह वी का मान नाइन you है, ग्यारह वी का मान नाइन you है, तो तैंतीस यू का मान कितना हो जाएगा, देखो ग्यारह का मान नौ है, तो तैंतीस यानी इसका तीन गुना, तो नौ का तीन गुना सत्ताईस, सत्ताईस सत्ताईस चौवन, चौवन यू का मान कितना है सवाल में, तो छः है, मान लो इतना दिया गया है। और हमें जो पता करना है वो क्या पता करना है, छत्तीस यू पता करना है और साथ में चौवालीस वी पता करना है कि इसका मान कितना है। छत्तीस यू का मान छत्तीस यू आ जाएगा और यहाँ पर देखो ग्यारह वी नौ के बराबर, तो चौवालीस नौ का दोगुना यानी छत्तीस छत्तीस, हमें छत्तीस ये है और छत्तीस ये है, यानी हमें बहत्तर वी का मान पता, बहत्तर यू का मान पता करना है। कितने का पता करना है, बहत्तर यू का। ठीक है, यू का मान कितना आएगा, तो छह बटे चौवन, तो बोलेंगे बहत्तर इंटू छः और बट्टे में कितना आ जाएगा चौवन, छः से काटोगे नौ बार में, नौ से काटोगे आठ बार में, तो ऐसे भी बना पाओगे, आठ घंटे आ जाएंगे। ठीक है, और आसानी से किया जा सकता है, समझे भी नहीं मेरी बात को समझो, एकदम सिंपल क्वेश्चन है। देखो इतने का मान छः घंटे और इतने का मान छः घंटे, जब हमने दोनों को पकड़ा तो हमें पता चला ग्यारह वी जो है वो नौ यू के बराबर है, ग्यारह वी नौ यू के बराबर है। हमने कहा ग्यारह वी नौ यू के बराबर, तो तैंतीस वी हमारा सत्ताईस यू के बराबर, सत्ताईस और सत्ताईस कितना हो गया चौवन यू, चौवन यू का मान हमारा छः आ गया। हमने इसको ऐसे रहने दिया, हमने इसको नहीं छेड़ा। फिर सवाल में हमसे बोला छत्तीस किलोमीटर अप स्ट्रीम, चौवालीस किलोमीटर डाउन स्ट्रीम, ये वी है। अगर ग्यारह वी का मान नौ यू है तो यहाँ चौवालीस वी का मान यानी ग्यारह का चार गुना, तो नौ का चार गुना छत्तीस, छत्तीस और छत्तीस बहत्तर यू का मान बताना है। चौवन यू का मान दिया है, बहत्तर यू का मान बताना है। यू का मान छह बटे चौवन, तो बहत्तर को छह बटे चार के साथ गुना करेंगे तो आ जाएगा आठ। के वे का झंझट छोड़ो, जितना बेसिक में घुसोगे उतना टाइम लगने वाला है, कोई फायदा है नहीं। ठीक है, कोई फायदा है नहीं। समझ में आ गया मेरी बात को?
हमेशा जिस तरीके से आप सोच रहे हैं ना कि सर डायरेक्ट वैल्यू रखने पे आ तो जा रहा है, बहुत बच्चे क्या समझते हैं, अब उनके कंफ्यूजन को मैं क्लियर करता हूँ। बहुत बच्चे ये समझते हैं ना कि अगर यहाँ पर v और यहाँ पर समझना मेरी बात को, बहुत बच्चे ये समझते हैं कि v के सामने 9 आ गया और u के सामने 11 आ गया तो पक्का यही इसका मान होगा। मेरे भाई ये मान नहीं होता है, ये रेशियो होता है, इस बात को समझिए आप। बहुत बच्चे समझते हैं v के सामने 9 आ गया तो 9 रख लो, u के सामने 11 आ गया तो 11 रख लो, ऐसे नहीं होता, ऐसे नहीं होता, ये रेशियोज होते हैं। इसी वजह से मैंने k और k लिया है, मैं पागल नहीं हूं यहाँ पे जो मैं k लेकर आपको बता रहा हूं। क्या होगा, कभी कभी ये वैल्यू आपके आंसर ही नहीं आएगी, आपका ऑप्शन 8 भी दिया रहेगा, आपका ऑप्शन यहाँ 4 भी दिया रहेगा, आपका ऑप्शन 16 भी दिया रहेगा, 8 का आधा भी होगा, 8 का दोगुना भी होगा। अगर ये k, अगर मान लो यहाँ पर k की वैल्यू 1 है तब तो 8 आएगा, k की वैल्यू 2 है तो आपका 16 हो सकता है, k की वैल्यू आधी है तो आपका 4 हो सकता है। इस बात को समझो आप, ठीक है। डायरेक्ट वैल्यू ये रेशियोज होते हैं, कभी भी v upon you बराबर नौ बटे ग्यारह, this is only a ratio, this is not the mere exact value, ठीक है। एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है कि आप यहां पर एग्जैक्ट वैल्यू लेके और बना लेंगे, ठीक। चलो आ जाओ क्वेश्चन नंबर 46 को देखो। बहुत बच्चे सोच रहे हैं क्या पता है अरे वैल्यू आया डायरेक्ट रख लेंगे, इसे कैसे डायरेक्ट रख लोगे, घर की खेती है जो डायरेक्ट रख लोगे, बताओ। सवाल में देखो बोला गया है, सवाल में एक व्यक्ति किसी दूरी को 8 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाता है एक निश्चित समय में, ठीक है, और 6 किलोमीटर अप स्ट्रीम जाता है उसी निश्चित समय में। अगर वह 24 किलोमीटर अप स्ट्रीम जाता है and the same distance down stream in seven by four, ठीक है, सेवन बाई फोर आवर है यहाँ पे, तो स्पीड कितना होगा। बड़ा प्यारा क्वेश्चन एक और है। सवाल में बोला गया है कि 8 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाते हैं आप और समय लगता है कोई निश्चित समय, और and can row 6 kilometre upstream in same time, ठीक है। 8 किलोमीटर आप डाउन जाते हैं और उसी समय में जो है आप 6 किलोमीटर अप जाते हैं, दोनों का समय क्या है, तो दोनों का समय बराबर है, दोनों का समय क्या है, बराबर है। आप एक और बात, अब दोनों का समय बराबर है तो आपको टाइम स्पीड डिस्टेंस में पढ़ाया था कि जब हमारा टाइम कांस्टेंट होता है तो टाइम कांस्टेंट होता है तो जिस रेशियो में स्पीड होता है या जिस रेशियो में जो है डिस्टेंस होता है उसी रेशियो में क्या होता है, तो स्पीड होता है। तो बोलेंगे ठीक है सर, सबसे पहले बात करते हैं डाउन की और फिर बात करते हैं अप की, ठीक है। तो ये डिस्टेंस का रेशियो कितना है, तो बोलेंगे सर डिस्टेंस का रेशियो आठ अनुपात छः है, यानी अगर हम बात करेंगे डिस्टेंस की रेशियो तो डिस्टेंस का रेशियो हमारा चार अनुपात तीन। अगर डिस्टेंस का रेशियो चार अनुपात तीन है तो मेरे भाई यही स्पीड का भी रेशियो हो जाएगा, और स्पीड का भी रेशियो कितना हो जाएगा, चार अनुपात तीन हो जाएगा। कितना हो जाएगा, चार अनुपात तीन हो जाएगा।
फोर रेशियो थ्री हो जाएगा, यानी फोर जो है वो डाउन की स्पीड कहलाएगी, तीन जो है वो अप की स्पीड कहलाएगी। समझ में आ गया मेरी बात को? ठीक है, समझ में आ गया कि नहीं आ गया बताओ जल्दी से। फिर उसके बाद सवाल में बोला गया है कि यदि वह यदि वह 24 किलोमीटर ऊपर जाता है और एंड द सेम डिस्टेंस नीचे आता है तो उसको लगते हैं इतना घंटा। अब यहाँ पर यह आपका डिस्टेंस दे दिया गया है, ये आपका टोटल टाइम दे दिया गया है, ठीक है। अब आप मुझे एक बात बताओ, ठीक है, एक बात सिंपल सी बताओ, डाउन की वैल्यू है चार एक्स और मान लीजिए यहाँ पर अप की वैल्यू है तीन एक्स, तो यहाँ पर अगर मानो हम चार रेशियो तीन को आप ऐसा भी तो लिख सकते हो, समझो जैसे मान लो सवाल में बोला गया है कि इनका किलोमीटर का दूरी आठ अनुपात तीन है या आठ अनुपात छः है, अगर ये डिस्टेंस का दूरी आठ अनुपात सिक्स है तो स्पीड को भी हम ऐसा कह सकते हैं कि स्पीड का भी रेशियो एट और सिक्स होगा। मेरी बात को बड़े ध्यान से समझिएगा आप, जब भी आपका टाइम कांस्टेंट होता है ना, जब भी आपका समय बराबर होगा, कांस्टेंट होगा, तो हमें इस बात का खास ध्यान यहाँ पे रखना है, ठीक है, इस बात का खास ध्यान यहाँ पे रखना है कि जिस रेशियो में हमारा जो डाउन और अप का होगा ना, देखो डिस्टेंस का जो रेशियो होगा, आपको एक बात हमेशा पढ़ाया था, देखना, जैसे मान लो एक व्यक्ति यहाँ चलता है और एक व्यक्ति यहाँ से चलता है, दो घंटे के बाद दोनों टकरा जाते हैं, ठीक है। अगर इसकी रफ्तार 60 की है और इसकी रफ्तार 30 की है ना, तो ये दो घंटे में कितना भागा होगा, तो दो घंटे में 120 भागा होगा, ठीक है। इसकी रफ्तार 60 की है, इसकी रफ्तार 30 की है, और दो घंटे में ये कितना भागा होगा, तो 30 इंटू दो साठ। तो डिस्टेंस का अगर रेशियो देखोगे तो टू रेशियो वन और स्पीड का रेशियो देखोगे तो टू रेशियो वन, यानी जब समय बराबर होता है तो डिस्टेंस का रेशियो ही हमारा स्पीड का रेशियो कहलाता है। तो डिस्टेंस का रेशियो क्या हो गया, एट रेशियो सिक्स, और स्पीड का भी रेशियो एट रेशियो सिक्स भी हो जाएगा। फोर और थ्री भी कह सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं, लेकिन उससे हमारा नुकसान है, डेसिमल वेसिमल का चक्कर पड़ जाएगा। तो अब हम यहाँ से अगर बोट का वैल्यू बताएं, बोट की वैल्यू कितनी होगी, तो आठ छः चौदह यानी आधा हो जाएगा सात एक्स, और अगर हमें धारा की बोलनी हो तो आठ में से छह घटा दो, दो, दो का आधा कितना हो जाएगा, आ, स्ट्रीम का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर स्ट्रीम की वैल्यू हमारी, ठीक है, आठ में से हो गया एक्स हो जाएगा। सवाल में बोला गया है अब आप 24 किलोमीटर कहीं पर जाते हैं और वापस आते हैं, इस तरीके से कुल मिला के सात बटे चार घंटे आपको लगते हैं। Total time seven by four hour दे दिया गया है, डिस्टेंस भी आपको दे दिया गया है। तो बताओ अब आप यहाँ पर कंसेप्ट लगाओगे, कंसेप्ट क्या लगाओगे, टोटल टाइम बराबर two D X divided by X square minus Y square, ठीक है। टोटल टाइम सवाल में कितना दिया गया है, तो सात बटे चार, तो यहाँ पर सात बटे चार लिखेंगे, टू है तो टू लिखेंगे, डिस्टेंस कहीं दिया गया है तो चौबीस दिया गया तो चौबीस लिखेंगे। एक्स का मतलब क्या है यहाँ पर, तो एक्स का मतलब बोट है और इसकी वैल्यू कितनी है, तो सात एक्स है, यहाँ लिख देना, ठीक है।
एक्स ना लिखकर यहाँ आप यहाँ पर बी और एस शब्द का इस्तेमाल कर लो, यहाँ पर बी और एस शब्द का इस्तेमाल कर लो ताकि कंफ्यूजन नहीं होगा। Two D boat divided by boat का स्क्वायर माइनस स्ट्रीम का स्क्वायर। बोट की वैल्यू कितनी है? सात सात का स्क्वायर कितना होता है? तो उनचास एक्स स्क्वायर। स्ट्रीम का कितना होता है? तो एक्स स्क्वायर यहाँ माइनस कर देंगे। उनचास में से इतना जाएगा तो कितना आ जाएगा? फोर्टी एट आ जाएगा, तो सीधा लिखो फोर्टी एट एक्स स्क्वायर, बात खत्म। पावर से एक्स का खत्म हो जाएगा यहाँ पे। चार से काटोगे तो कितनी बार में? बारह बार में। बारह से काटोगे कितनी बार में? दो बार में। सात से तुम्हारा सात खत्म। एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी? एक्स की वैल्यू चार आ जाएगी। सवाल में किसका मान पूछा गया है? स्पीड ऑफ करंट पूछा गया है। स्ट्रीम का मान एक्स और एक्स का मान चार है तो कितना आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए जो है वो करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर जो ए है वो क्या है? करेक्ट आंसर होगा, इस बात को ध्यान दीजिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर जो 46 है उसका आंसर आ गया है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 47 देखते हैं। हेलो, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 46 आ गया, 47 देखते हैं। बहुत शानदार अभी सिंह, सवाल में 47 देखिए, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, ठीक। यही सवाल तो मैं कह रहा था, एकदम वही सेम क्वेश्चन नंबर 37 और 47 एकदम सेम है। एक बार वहाँ पे बता दिया, एक बार आपको यहाँ पर बता दे रहा हूँ मैं, ठीक है। एक बार वहाँ पर बता दिया और एक बार यहाँ पर बता दे रहा हूँ। देखो सवाल में बोला गया है एक बोट जो है एक राउंड ट्रिप मार कर आती है, ठीक है। आने में और जाने में समय कितना लगता है? तो टी घंटा। यदि हम, यदि हम, ठीक है, इफ द स्पीड, अगर उस बोट की रफ्तार को दोगुनी कर दी जाए तो उसको अस्सी बटे एक सौ इकसठ टी लगेगा, यहाँ पे अस्सी बटे एक सौ इकसठ टी लगेगा, ठीक है, अस्सी बटे एक सौ इकसठ डी लगेगा। तो बोला गया ratio of speed in still water to speed of boat. Same कहानी मैंने बताई थी आपको। शुरू में जो समय लगेगा वो क्या लगेगा, तो बोलोगे sir two D X divided by X square minus Y square बराबर होगा किसके, तो बराबर होगा टी के। फिर उसके बाद हम बोलेंगे तो टू डी और उतना ही समय देखो, उतना ही दूरी जा रहे हो जितना पहले गए थे, बस यहाँ पर आपने नाव की स्पीड को डबल कर दिया है, नाव की स्पीड को डबल कर दिया है, यानी four X square minus Y square और बराबर होगा किसके, तो अस्सी बटे एक सौ इकसठ टी के। देखो एकदम डेटा मैंने लिख दिया, जो मुझे डेटा मिला मैंने लिख दिया यहाँ पर। मैंने क्या किया देखो, two D X divided by X square minus Y square बराबर टी, टू डी एक्स, और यहाँ पर नाव की स्पीड को डबल किया गया है। पिछले सवाल में धारा की गति को डबल किया गया था, यहाँ पर समय 20 दिया गया था, यहाँ पर 32 दिया गया था, वहाँ पर डिस्टेंस को 160 दिया गया था। कुछ याद आ रहा है या भूल गए? सपना याद आ रहा है? क्वेश्चन नंबर 37 देखो मुझे डेटा तक भी याद है। अब इन दोनों को क्या करो, भाग करो।
भाग करोगे तो टू डी एक्स से तुम्हारा टू डी एक्स का खात्मा हो जाएगा, ठीक है? तुम्हारा टी से तुम्हारा टी खत्म हो जाएगा। अब फोर एक्स स्क्वायर कहाँ जाएगा? तो four x square minus y square ऊपर चला जाएगा क्योंकि नीचे है, और नीचे वाला क्या आ जाएगा? यहाँ पर आ जाएगा x square minus y square. एक सौ इकसठ जो है वो कहाँ चला जाएगा? ऊपर, और 80 जो है वो तो नीचे ही रहेगा, कोई दिक्कत की बात। अब आप यहाँ पर कट्टम कुटाई खेलो, एक्स और वाई का मान लेके आओ और उसके बाद आप सवाल को बना पाओगे। तो अगला स्टेप जो होता है वो क्या होता है वो देखो, यहाँ पर आठ चौके कितना होगा तो बोलोगे सर 132। देखो 80 का चार गुना कितना आ जाएगा? आठ चौके बत्तीस यानी 320 आ जाएगा, और 161 का एक गुना 161 आएगा। अब यहाँ पर देखोगे तो देखो यहाँ पर एक सौ उनसठ मिलेगा, 159 मिलेगा। कितना मिलेगा? 159। 320 में से इतना घटाओगे तो कितना आएगा? 159 आएगा। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा? 159 एक्स स्क्वायर, ठीक, समझना मेरी बात को। यहाँ माइनस वन सिक्सटी वन होगा यहाँ पे, ठीक है, यहाँ कितना हो जाएगा? If it's speed T घंटा, यदि स्थिर जल में इनकी चाल दोगुनी हो जाती है, यदि स्थिर जल में इसकी चाल, तो 80 बटे एक सौ इकसठ, सही तो लिखा है हमने, सही तो लिखा है, टी बटे एक बराबर इतना बटे इतना, एक सौ इकसठ बटे अस्सी, आठ चौके बत्तीस माइनस अस्सी, ठीक है, ठीक है, यहाँ पर कुछ गड़बड़ कर दी है क्या? आठ चौके बत्तीस, एक काम करो, एक एक स्टेप को सॉल्व करना जरा, एक एक स्टेप को सॉल्व करना, two d x divided by इतना, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं, आठ चौके बत्तीस, तीन सौ बीस एक्स स्क्वायर माइनस अस्सी वाई स्क्वायर बराबर होगा एक सौ इकसठ एक्स स्क्वायर माइनस एक सौ इकसठ वाई स्क्वायर के। वाई माइनस में कैसे आ रहा है भाई? वाई माइनस में कैसे आने लगा, मुझे तो यही समझ में नहीं आ रहा है। वाई माइनस में कैसे आ सकता है? Boat cover a round trip journey between two point in T hour, ठीक है, speed if its speed in still water, यदि स्थिर जल में इसकी चाल दोगुनी हो जाए, कभी कभी है ना बुद्धि जो है वो घास चरने मेरी चली जाती है, पता है? कभी कभी है ना मैं भी एकदम चरवाहों वाली बुद्धि लेकर आ जाता हूँ धरती पे, लगता ही नहीं है अपन ने कभी सीजीएल निकाला भी है, एकदम गधे वाली बुद्धि लेके आ जाते हैं। भैया x का मान दोगुना किया गया है तो टू इंटू डी इंटू और x का मान कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि x अपने आप को डबल कर रहा है। यहाँ पर मेरा चच्चा मल्टीप्लाई करेंगे, बताओ अब यहाँ पर यहाँ पर गुना करोगे तो चार एक्स स्क्वायर और माइनस आ जाएगा वाई स्क्वायर, ठीक है। समझ में आ गया बात, मैंने क्या मिस्टेक की थी, यहाँ पर मैं दो को गुना करना भूल जा रहा था। आप टू डी एक्स के साथ आप two D x, two D और एक्स को काट दीजिए, ठीक है, टी के साथ आप टी को काट दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप चाहेंगे तो दो से इसको भी काट सकते हैं, कितनी बार में, चालीस बार में। अब आप देखेंगे तो ये वाला ऊपर चला जाएगा, चार एक्स स्क्वायर माइनस में वाई स्क्वायर और डिवाइड करेंगे x square minus y square को, तो ये बराबर होगा, देखो एक सौ इकसठ को ऊपर लेकर चले जाओ और चालीस को नीचे लेके आ जाओ। अब यहाँ देख लो चार चौके साठ और एक सौ इकसठ, वन सिक्सटी और वन सिक्सटी वन, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारा एक्स स्क्वायर और यहाँ कितना हो जाएगा माइनस चालीस और वहां हो जाएगा इकसठ, तो ये हो जाएगा हमारा one twenty one y square बराबर में कितना एक्स स्क्वायर के। सवाल में बोला गया speed in still water to speed of river, यानी वाई स्क्वायर बट्टे में एक्स स्क्वायर बराबर होगा एक बटे एक सौ इक्कीस के। अगर यहाँ पर आप जो है फर्दर, या आप उल्टा भी कह सकते हो यहाँ पे, ठीक है, आप ऐसा भी कह सकते हो कि एक्स स्क्वायर बट्टे में वाई स्क्वायर बराबर में एक सौ इक्कीस बटे एक के, जब इनका रेशियो निकालोगे तो बोलोगे एक्स बटे वाई बराबर ग्यारह बटे एक, तो ऑप्शन नंबर क्या आएगा, A is the correct answer, ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत की बात, सेम तरीके से रेशियो लिखेंगे और रेशियो की वैल्यू आ जाएगी हमारी यहाँ पर, और यहाँ पर तब हम वैल्यू बता पाएंगे, ठीक, कोई समस्या यहाँ पर। चलो तो 47 सवाल हो गया, ठीक, आ जाओ। मेंस का क्वेश्चन है सीजीएल टीयर टू ग्यारह सितंबर का, बड़ा बढ़िया बेहतरीन प्रश्न है 48, तो देखते हैं। 48 सवाल को देखो, बोला गया अभी जो है वो अपस्ट्रीम जाता है कितना 28 किलोमीटर, कितने देर में, चार घंटे में, और डाउन स्ट्रीम जाता है कितना 50 किलोमीटर, कितने घंटे में, दो घंटे में। बोला गया चौवालीस दशमलव आठ किलोमीटर शांत जल में जाने में उसको समय कितना लगेगा। तो हम बात करते हैं अपस्ट्रीम 28 किलोमीटर चार घंटे, तो अपस्ट्रीम की जो रफ्तार हो गई वो कितनी हो गई, अट्ठाईस बटे चार यानी सात हो गई। डाउन स्ट्रीम पचास किलोमीटर दो घंटे, तो डाउन की वैल्यू कितनी हो गई, सात हो गई, पच्चीस हो गई, पचास बटे दो। यहाँ पर बोट की वैल्यू बताएंगे तो पच्चीस सात बत्तीस का आधा सोलह, और स्ट्रीम की वैल्यू बताएंगे पच्चीस में से सात गया कितना हो जाएगा, सोलह नौ पच्चीस हो जाएगा हमारा यहाँ पे अट्ठारह का आधा, ठीक है। देखो दोनों को जोड़ के आधा, दोनों को घटा के आधा, बोट और इसका आ गया। सवाल में हमसे बोला गया टू रो और डिस्टेंस ऑफ इतना in still water, still water में जाने में उसको समय कितना लगेगा, तो टाइम बराबर डिस्टेंस कितना जाना चाहता है चौवालीस दशमलव आठ, और रफ्तार कितनी है, बोट से जाना चाहता है बेचारा, बोट से जाने दो। तो बोलोगे सर सोलह से काटो तो सोलह बार में दो गुना बत्तीस और एक सौ अट्ठाईस सोलह दशमलव आठ, टू पॉइंट एट जो है आवर लगेगा। ऑप्शन नंबर जो ए है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा।
ठीक है, अप की वैल्यू साठ, डाउन की वैल्यू पच्चीस, बोट की इतनी आ गई, रफ्तार इतनी आ गई, और बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, मेंस का क्वेश्चन है बताओ। ठीक है, मेंस का क्वेश्चन है, ऐसे सवालों में दम बिल्कुल भी नहीं होता। चलो आ जाओ, 2018 में इसके क्वेश्चन लगा दिए, सॉरी 2018 में कौन कौन से पेपर थे, एक एक ग्यारह तारीख को था वो लगा दिया, अब 12 तारीख वाले सवाल को भी लगा लो, फिर 13 तारीख वाले सवाल को भी लगा लेना। ठीक है, चलो सवाल में बोला गया है जो बोट की रफ्तार है शांत जल में वो 18 है, जो धारा की रफ्तार है वो 6 है। कितना समय बोट को लगेगा 90 किलोमीटर अप स्ट्रीम जाने में और उतने ही किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाने में। ठीक है, तो क्या बोलोगे, बोलोगे टाइम बराबर, टाइम बराबर क्या हो जाएगा, देखो टाइम बराबर टोटल टाइम पूछा गया है, टोटल टाइम कितना लगेगा, तो टोटल टाइम का लगेगा ही नहीं, देखो क्या हो जाएगा two d x divided by x square minus y square, मतलब बस ये फॉर्मूला का उपयोग करना था और आंसर लेकर आ जाना था और कुछ नहीं था, कुछ नहीं था। बस ये बोला गया आपको सवाल में कि बेटा देखो बात ऐसी है, तुमको जो है ठीक है, शांत जल में 18 है, इतना है, और यहाँ पर है देखो नाव की रफ्तार दे दी है, धारा की दे दी है, डिस्टेंस दे दिया है, टाइम पूछा है, मतलब बस ये फॉर्मूला जिसको याद है वो सवाल में दो नंबर फ्री फंड जाता पेपर में उठा के लेके चला आता। डिस्टेंस की वैल्यू कितनी है तो बोलोगे सर 90 किलोमीटर है, ठीक है, एक्स की वैल्यू यानी कितनी है तो 18 है यहाँ पे, और x square minus y square क्या करो, x square minus y square के जगह पे x minus y x plus y कर दो, 18 में से 6 गया तो बोलोगे सर 18 में से 6 गया 12, और 18 और 6 कितना हो जाएगा तो 24 हो जाएगा। कोई समस्या की बात यहाँ पे बताओ जल्दी से, x square minus y square को x minus y x plus y लिखा जा सकता है, ठीक है, कोई समस्या यहाँ पे। चलिए तो देखते हैं, छह से दो बार में करता है भाई, छह से तीन बार में करता है, दो से दो बार में करता है, तीन से हमारा आठ बार में करता है, और नब्बे बटे आठ को हम क्या लिख सकते हैं, तो नब्बे बटे आठ को हम लिख सकते हैं ग्यारह अठे अट्ठासी, ठीक है, और ग्यारह अठ अट्ठासी दो बटे आठ, यानी दो बटे आठ को फर्दर लिखा जा सकता है एक बटे चार, तो ग्यारह सही एक बटे चार जो होगा वो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अब तो मेंस लेवल भी हलवा लग रहा है, बहुत शानदार हार्दिक जी। और इसके बाद इस साल के पेपर में यानी 18 तारीख के पेपर में आपको मेंस में एक बोट एंड स्ट्रीम का क्वेश्चन था, वो भी देख लीजिए सवाल में क्या बोला गया है। बोला गया है एक बोट जो है वो पाँच किलोमीटर अप स्ट्रीम जाती है, साढ़े सात किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाती है, कितने समय में जाती है तो बताओ यहाँ पर, तो 45 मिनट में जाती है, ठीक है, पाँच किलोमीटर अप जाएगी, साढ़े सात डाउन जाएगी पैंतालीस मिनट में। फिर बोला गया है वो पाँच डाउन जाती है, ढाई अप जाती है पच्चीस मिनट में, तो उसको कितना समय लगेगा छह अप जाने में बताओ, ठीक है, कितना अप लगेगा। तो एकदम हलवा वाला सवाल जैसे हम बार बार बता रहे हैं, फाइव अप जा रहा है तो क्या लिखोगे, फाइव you लिखोगे, साढ़े सात क्या जा रहा है डाउन तो लिखोगे साढ़े सात वी लिखोगे, और इस हिसाब से समय पैंतालीस बटे साठ लिख सकते हो इसको, ठीक, पैंतालीस बटे साठ मिनट में। फिर पांच डाउन जा रहा है, ढाई अप जा रहा है, तो यहाँ पर लिखो ढाई अप और कितना गया, पांच डाउन गया, और इस हिसाब से समय लग रहा है पच्चीस, तो लिखोगे पच्चीस बटे साठ यहाँ पे।
अब आपको बोला गया है, ठीक है, तो देखो यहाँ पाँच यू है और यहाँ ढाई यू है, तो क्या यहाँ पर ढाई को पाँच बनाया जा सकता है? तो बोलोगे हाँ गुरुदेव बनाया जा सकता है, बिल्कुल बनाया जा सकता है, ठीक है। तो ढाई का दोगुना यहाँ सीधा इस सब का दोगुना करके लिख दो, तो देखो ढाई का दोगुना क्या लिखोगे? तो बोलोगे सर फाइव you, पाँच का दोगुना क्या लिखोगे? तो बोलोगे सर टेन यू, ठीक है। पच्चीस का दोगुना क्या लिखोगे? तो बोलोगे सर पचास बटे साठ। अब क्या करो, नीचे वाला सॉरी, ठीक है, इसको जो है इसमें से घटा दो, पहले वाले को दूसरे में से, पाँच में से पाँच गया खत्म, दस में से साढ़े सात गया तो बोलोगे सर ढाई वी, ठीक, और पचास में से पैंतालीस गया तो बोलोगे पाँच बटे कितना हो जाएगा, साठ हो जाएगा। वी का जो मान आएगा देखो यहाँ पर, ठीक है, इसका दशमलव उड़ाओगे तो जीरो से जीरो खत्म, पाँच से पाँच खत्म, तो वन अपॉन we का जो मान आ जाएगा वो आ जाएगा तुम्हारा तीस। वन अपॉन we का मान का मतलब क्या हो गया, डाउन का मान तीस हो गया, ठीक है। या आप ऐसे भी कह सकते हो वी का मान एक बटे तीस। अब यहाँ पर वी का मान रखोगे तो यू का भी मान आ जाएगा, ठीक है, वी का मान रखोगे तो यू का भी मान आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यू का भी मान आ जाएगा तो यू का मान सीधा का सीधा निकाल देते हैं अपन, ठीक। U का मान सीधा का सीधा निकालो, v का मान एक बटे तीस, v का मान यहाँ पर देखो इसमें पुट करो तो बोलोगे सर फाइव यू और जमा दस इंटू, ठीक है, v के जगह पर रखेंगे, v के जगह पर एक बटे तीस यानी इतना बराबर हो जाएगा पचास बटे साठ के, ठीक है। अब ये जब उधर जाएगा तो माइनस होगा तो बोलोगे इतना बराबर माइनस दस बटे कितना, तीस के। अब यहाँ पर देखो तो ये दस बटे तीस है, यहाँ साठ है तो इसको भी साठ बना दो, यानी बीस बटे साठ, पचास में से बीस गया तो तीस बटे साठ यानी आधा हो जाएगा। देखो मैंने कहा यहाँ साठ है तो इसको साठ बनाओ, साठ बनाने के लिए ऊपर दो से गुना नीचे दो से गुना, बीस बटे साठ हो जाएगा, बीस बटे साठ हो जाएगा, समझ में आ गया। पचास में से बीस गया तो बोलोगे सर तीस आ जाएगा, नीचे साठ है यानी हाफ हो जाएगा, तो पूरे का मान कितना हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। तो यहाँ से u का मान कितना आएगा तो बोलोगे सर वन अपॉन you का मान कितना आ जाएगा, तो वन अपॉन you का मान हमारा टेन आ जाएगा। ये हमारा डाउन का मान है, ये हमारा अप का मान है, ये हमारा डाउन का वैल्यू है, ये हमारा अप का वैल्यू है। बोला गया है कितना टाइम लगेगा छः किलोमीटर अप स्ट्रीम जाने में, तो टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड कितना हो गया तो दस हो गया, छः बटे दस यानी जीरो पॉइंट सिक्स आवर, ठीक है। अच्छा मिनट में बोला गया है ना, तो देखो टाइम बराबर क्या होगा, तो टाइम बराबर डिस्टेंस और अपन स्पीड कितनी है दस है, मिनट में बोला गया है तो घंटे को मिनट में बदलने के लिए साठ से गुना कर देंगे तो बोलोगे सर छत्तीस मिनट लगने वाला है। कितना लगने वाला है तो छत्तीस मिनट, ऑप्शन नंबर जो सी है वो करेक्ट आंसर है। दोबारा से देख लो, यहाँ पर u है तो लिखा गया है, यहाँ पर हमने v का मान निकाल दिया। आप ऐसा भी कर सकते थे कि आप ऊपर ही क्या करते, v को कैंसिल कर देते और u का मान निकाल देते, क्योंकि हमें जब अपस्ट्रीम चाहिए तो हम v का मान क्यों निकालें, हम v का मान नहीं निकालेंगे। आप अगर वैसे चाहते तो सवाल को वैसे भी सॉल्व कर सकते थे। देखो जैसे मानो सवाल में क्या बोला गया था कि पाँच किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाता है, ढाई अप जाता है, तो मान लो यहाँ पर भाई मेरे ढाई अप जाता है और यहाँ कितना जाता है, पाँच डाउन जाता है। ये मान मेरा दिया गया था सवाल में कितना, पच्चीस बटे साठ दिया गया था। मुझे u की वैल्यू चाहिए तो मैं v को कैंसिल करूँगा, ठीक है? साढ़े सात का कितना दो गुना जो होता है वो पंद्रह होता है, पाँच का तीन गुना कितना होता है पंद्रह होता है, दो और तीन से गुना करना है, पाँच इंटू दो दस होगा और दो इंटू ढाई ढाई साढ़े सात होगा, दस में से साढ़े सात गया तो बोलोगे सर ढाई यू बचेगा, ठीक है? और यहाँ पर पंद्रह और ये भी पंद्रह आपस में खत्म, पैंतालीस का दो गुना नब्बे और पच्चीस का तीन गुना पचहत्तर, तो नब्बे में से पचहत्तर गया तो बोलोगे सर पंद्रह बटे कितना आ जाएगा साठ आ जाएगा, पंद्रह बटे कितना आ जाएगा साठ आ जाएगा, दशमलव उड़ाओगे तो ज़ीरो से ज़ीरो खत्म, ठीक है। पाँच से तुम्हारा या देखो ढाई यू कितना आ जाएगा टू पॉइंट फाइव you बराबर पंद्रह बटे कितना साठ, इसको काटोगे तो चार बार में और ढाई का चार गुना दस यानी बोलोगे वन अपॉन यू बराबर कितना आ जाएगा तो दस आ जाएगा देखो, ठीक है। U को यहाँ लेकर आओ तो वन अपॉन यू बराबर तुम्हारा दस आ जाएगा। सवाल में बोला गया है कितना टाइम लगेगा, कितना दूरी जाना है छः किलोमीटर, रफ्तार कितनी है तो दस की है, मिनट में बताओ तो साठ से गुना करेंगे तो खत्म हो जाएगा, तो उत्तर कितना आएगा छत्तीस, ठीक है। याद रखो जब आप स्ट्रीम आएगा तो हम जो है, जब हमें u की वैल्यू निकालनी है तो u को क्यों कैंसिल करेंगे, v को कैंसिल कर देंगे। आपको मैंने पहले इसीलिए बनाकर दिखाया ताकि आप पहले समझ सको इस बात को कि देखो पहले हम v का निकालते हैं, फिर v का रख के u का निकालते हैं और फिर टाइम खराब होता है। तो मेंस में देखो वही बच्चा है कि एक पहला वाला रास्ता पकड़ लिया तो वो थोड़ा बीस सेकंड लेट हो जाएगा, एक वही बच्चा है जो बाद वाला रास्ता पकड़ लिया तो वो पहले पहुंच जाएगा। छोटी छोटी बातों का ही पेपर में ध्यान देना होता है, क्योंकि आपके हर स्टेप हर स्टेप पर अगर छलांग मारोगे तो पहले पहुंच जाओगे। लेकिन अगर सोचोगे अच्छा ठीक है क्या हो गया, एक लाइन बचाने से क्या होता है, तो दस सवाल में दस लाइन बचने से सोचो क्या नहीं हो सकता है। आप एक लाइन सोच रहे हो, मैं आपके सौ सवाल का सौ लाइन सोच रहा हूँ और ये मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। एक मैथ्स का टीचर होने के नाते, गुरु होने के नाते आपके हर उस स्टेप को बचाना मेरी जिम्मेदारी है और ये मेरा कर्तव्य बनता है कि मैं आपके उस सभी समय को, फालतू के समय को बचा पाऊँ और आपको एक सही अप्रोच दे पाऊँ जिससे आप पेपर में अपना सिलेक्शन ले सकें, ठीक है। तो इस तरीके से जो होते हैं वो हमारे सारे जो हैं क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। चंद क्वेश्चन बचे हुए हैं, दो क्वेश्चन और, क्वेश्चन नंबर एक इक्यावन और एक नंबर बावन। अब इक्यावन नंबर में देखो यहाँ पे, तो इक्यावन नंबर सवाल भी एकदम हलवा सवाल है। क्या बोला गया है, एक व्यक्ति डाउन स्ट्रीम जाता है पंद्रह किलोमीटर एक घंटे में, ठीक है। फिर बोला गया है करंट का रफ्तार पांच किलोमीटर प्रति घंटा है। बोला गया time taken by man to swim the same distance up stream. मुझे बताओ यहाँ पर डाउन की रफ्तार कितनी है, तो बोलोगे सर पंद्रह है, ठीक है। फिर बोलोगे करंट का रफ्तार कितना है, पांच है, तो डाउन का मान पंद्रह है, करंट का मान कितना है, पांच है, तो इसमें बोट का मान कितना हो जाएगा। देखो डाउन का मान बोलोगे तो पंद्रह है, यानी डाउन का मान क्या होता है, तो डाउन का मान मतलब एक्स प्लस वाई, मान कितना है पंद्रह है, वाई का मान अगर पांच है तो एक्स का मान कितना है दस है। हमसे सवाल में बोला गया है ठीक है, अप स्ट्रीम, तो पहले यहाँ पर मुझे बताओ अप स्ट्रीम यानी x माइनस वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, x की वैल्यू 10, इसकी वैल्यू 5, यानी x माइनस वाई की वैल्यू 5 हो जाएगी। बोला गया है टाइम कितना लगेगा एक व्यक्ति को उतने ही दूरी अप स्ट्रीम जाने में, तो मुझे बताओ टाइम कितना लगेगा, तो टाइम बराबर डिस्टेंस कितना है बताओ, डिस्टेंस हमें जाना है, डिस्टेंस कितना जाना है तो 15 यहाँ पर जाना है, और रफ्तार कितनी है तो 5 की है, 5 से काटेंगे तो कितना लगेगा 3 घंटा, यानी ऑप्शन नंबर डी। ये तो खैर बिना पेन उठाए बना लेते तो हो जाता कि डाउन की वैल्यू 15 है, ठीक है, करंट की वैल्यू 5 है, ठीक है, तो बोट की वैल्यू 10 आ गई और 10 में से 5 गया, उसकी रफ्तार 5 की हो गई, यानी अपस्ट्रीम की वैल्यू 5, जाना 15 है, 3 घंटा लगेगा समय। ये भी कोई सवाल है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन कोई सवाल ही नहीं है। बावन देख लो, जो कि मुझे लगता है लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद जो है शीट खत्म हो जाता है। सवाल में देखो बोला गया है एक बोट जो है एक सर्टेन डिस्टेंस अप स्ट्रीम तय करता है 45 घंटे में, उतने ही समय वो डाउन स्ट्रीम जाता है कितने घंटे में, 36 घंटे में। अगर बोट की रफ्तार 36 है तो difference between speed of boat in still water and speed of stream, इसके लिए बड़ा लाजवाब आप लोगों को फॉर्मूला पढ़ाया था, अगर याद होगा तो। याद है या भूल गए? भूल गए बताओ। बोट अपॉन स्ट्रीम बराबर क्या पढ़ाया था, T one plus T two divided by, या ऐसे पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था कि T two plus T one divided by T two minus T one, ठीक है, पढ़ाया था ना, तो बस बहुत शानदार। मुझे बताओ यहाँ पर बोट की जो रफ्तार है वो कितनी है, तो बोट की रफ्तार जो है वो बोलो, ठीक है, बोट की रफ्तार 36 है तो बोट की रफ्तार 36 रख देंगे। धारा की रफ्तार कितनी है, एस है तो एस रख देंगे। दोनों समय कितना लगा है तो 45 और हमारा 36 कितना हो गया, तो बोलोगे सर इक्यासी हो गया, ठीक है, और 45 में से 36 चला जाएगा तो कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा। 9 से काटोगे तो 9 बार में और 9 से काटोगे तो 4 बार में, तो यहाँ पर s का मान कितना आ जाएगा, यानी धारा का रफ्तार कितना आ जाएगा, तो 4 आ जाएगा। सवाल में बोला गया है difference between boat and still water, ठीक है, तो बोट का रफ्तार 36 है, इसका रफ्तार 4 है, तो 36 और 4 का अंतर कितना होता है, 36 और 4 का अंतर 32 होता है, ठीक है। समझ में आया? कितना सवाल आसान हो गया बताओ। बोट अपॉन स्ट्रीम बराबर T one plus T two upon T one plus T two. अब जैसे कोई स्टूडेंट ऐसे ही सवाल को नहीं करना चाहता, वो बोलता सर पेपरवा में हमको क्या करे, फॉर्मूले ध्यान नहीं रहता है, कैसे ध्यान रखेंगे। तो कोई दिक्कत की बात नहीं है मेरे भाई। एक बात बताओ, एक सर्टेन डिस्टेंस की बात हुई है और टाइम स्पीड डिस्टेंस में हमने आपको कंसेप्ट पढ़ाया है, ना कि आपको फॉर्मूले रटवाए हैं। तो आप बोलेंगे सर एक निश्चित दूरी की बात है, और जब एक पर्टिकुलर डिस्टेंस होता है ना, तो उस फिक्स डिस्टेंस में हमेशा याद रखना कि जब हमारा d जो है वो कांस्टेंट हो जाएगा, d हमारा कांस्टेंट हो जाएगा, तो स्पीड का उल्टा क्या हो जाएगा, स्पीड का उल्टा हमारा टाइम हो जाएगा। बोलो पढ़ाया था, या ऐसा भी कह सकते हो टाइम का उल्टा क्या हो जाएगा, तो स्पीड हो जाएगा। अब थोड़ा अपने सवाल पर आ जाते हैं, ठीक है। हमसे सवाल में बोला गया है, देखो पहले हम लिखेंगे डाउन और फिर हम लिखेंगे अप।
दूसरा मेथड बता रहा हूं आपको, टाइम की बात करते हैं तो समझो सेम दूरी को डाउन स्ट्रीम जाने में लगे जना आपको कितने घंटे, 26 घंटे, 36, और अप जाने में लगे 45 घंटे। यानी यहां पर अगर हम देखेंगे तो बोलेंगे कि इनका जो अनुपात है वो कितना है, तो समय का अनुपात चार अनुपात पांच है। तो रफ्तार का अनुपात कितना होगा, तो पांच अनुपात चार होगा। बोलो हाँ या ना, होगा कि नहीं? यानी डाउन का रफ्तार पांच है तो अप का रफ्तार कितना है, चार है। इनको हम एक्स से भी कह सकते हैं, फाइव एक्स और फोर एक्स, ठीक है। इस हिसाब से अगर हम बोट की वैल्यू बताएं तो बोट की वैल्यू कितनी आएगी, पाँच चार नौ का आधा यानी साढ़े चार एक्स आएगी, ठीक है। और अगर हम स्ट्रीम की वैल्यू बताएं तो हमें कितना मान आएगा, तो पाँच में से चार गया, एक्स का आधा यानी जीरो पॉइंट फाइव एक्स, कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव एक्स आ जाएगा। सवाल में किसका मान दिया गया है, तो बोट का दिया गया है। कितना दिया गया है बताओ, तो छत्तीस दिया गया है। यानी ये जो छत्तीस है ये कितने का मान है, तो ये छत्तीस बोट का मान है, यानी फोर पॉइंट फाइव एक्स का मान है। और हमसे इन दोनों का अंतर पूछा गया है, यानी हमसे फोर एक्स का मान पूछा गया है। कितने का मान पूछा गया है, तो फोर एक्स का मान पूछा गया है, ठीक है। अब सवाल में देखो यहाँ पे तो ये खत्म हो जाएगा, पैंतालीस का उड़ा दोगे तो दस चला जाएगा, ठीक। नौ से चार बार में, नौ से पांच बार में, पांच से तुम्हारा दो बार में, चार चौके सोलह दूना बत्तीस, तुम्हारा ऐसे भी उत्तर आ जाएगा। तो डिपेंड करता है, बोलोगे तो एक और मेथड बता दूंगा मैं आपको, लेकिन क्या करोगे ज़्यादा मेथड जान के, जितना मेथड जानोगे उतना कंफ्यूजन बढ़ेगा। रेशियो से भी कर सकते थे, टाइम का रेशियो चार पाँच, स्पीड का रेशियो पाँच चार, बोट का रफ्तार दोनों का आधा, स्ट्रीम का रफ्तार हो गया इतना, छत्तीस जो है वो इतने का मान है, इतने का मान पूछा गया है, बता देंगे। ब्रो आपने तो ये चैप्टर इतना इजी कर दिया है, इतना इजी कि कभी नहीं लगा था। लव you भाई, धन्यवाद भाई हार्दिक, ठीक है। ऐसे ही मन लगा के पढ़ते रहिए। तो जो है मज़ा आया ना आप लोगों को, सारे क्वेश्चंस करवाए हैं एकदम जीरो टू हीरो लेवल वाले, हलवा सवाल भी, भयंकर सवाल भी, ठीक है। बढ़िया से हम लोगों ने पांच क्लास में इस टॉपिक को कवर अप किया है। पांच क्लास लगे टाइम स्पीड डिस्टेंस में, पांच क्लास लगा ट्रेन में, पांच क्लास लगे बोट स्ट्रीम में, और एक से दो क्लास लगेंगे रेस में, फिर टाइम स्पीड डिस्टेंस हमारा खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो कल से हम क्या स्टार्ट करेंगे, रेस स्टार्ट करेंगे। रेस स्टार्ट करने के बाद तब हम डिसाइड करेंगे कि हमें अगला टॉपिक कौन सा पढ़ना है, ठीक है। बहुत अच्छे, एक एकदम नया टॉपिक आप लोगों को पढ़ाने वाले हैं, सोच रहे हैं सिंप्लीफिकेशन पढ़ाने को, ठीक है। तो बताइएगा कि सिंप्लीफिकेशन कैसा रहेगा। सिंप्लीफिकेशन अब तक आप लोगों को नहीं पढ़ाया है, ठीक। और सिंप्लीफिकेशन को भी सोच रहा हूं कि कुछ क्लासेस में ख़त्म कर दूं, क्योंकि पेपर में प्री में एक से दो सवाल रहता है सिंप्लीफिकेशन का, और मेंस में जो है कम से कम चार से पांच सवाल रहते हैं सिंप्लीफिकेशन के। तो मेरे मन में एक आइडिया चल रहा है। अब बच्चे बोलेंगे सर सिंप्लीफिकेशन कैसे पढ़े, आ, पढ़ा ही नहीं है इसके पहले। तो सिंप्लीफिकेशन में किसी नियम की आवश्यकता भी नहीं होती है। देखेंगे हम सिंप्लीफिकेशन को स्टार्ट करने के पहले, ठीक है, क्या करना है कैसे करना है, ठीक। चलो तो मन लगाकर पढ़ाई करते रहो ऐसे ही, ठीक है। All the best, love you all, take care.